हेलो एवरिवान वेल्कम टु माय यूट्यूब चैनल मेरा नाम है हिमान शोगरवाल और यहां हम पढ़ते हैं एक्सल टैली एन Кर्वार करें तो आज के अपर करते हैं तो आज के टोपिक में पढ़ेंगे डिफाइन कंपनी कैसे बनाते हैं असाइन कंपनी कोड़ टू कंपनी और इंडिफाइन बिनिस अरिया तो फइस्ट हम पहले इन के बारे में जानते हैं, बेसिकली होते क्या हैं, तो आईए, मैंने एक एग्जामपल लेकर बताए आपको, सबसे पहले क्या है, सबसे फर्स नमबर पर लिया है, मैंने कंपनी, कंपनी हो गई, में गुरूप, लाइक एक गुरूप है, R.I.L. गुरूप, ये बहुत बड़ी मैंने कंपनी हैं, तो ये हो गया, एक मैं गूरूप और ये हो गए इस की कंपनी, ये कंपनी कोड लिया मैंने के ये हो गयी इसकी पार्टिकुलर बिजनेश यें या कंपनी zon encode, ज काम डही है, तो ये R.I.L. गुरूप हो गया, और ये हो चलिगें का लेकांट के स्स 이렇게 और में लाज्ट चाल şu में हम मर्ज करेंस के बार वालेंस शीट परनिमयin चालल आप इसके उसके बहुता ह sûr मईने मीनिस एरिया बिजने तो मोस में बनाते हैं जाहिए ने चाड़य कर में चाया चाड़ में से पर दालते हुं डालते हैं हमने प्रफेर के लाएं मेरे हैं एक अ करिंटेटल में होता है अ किछ गृुप में बनाते हैं तो यह में एकाउंट ग्रूप होते हैं जिने हम SAP में बोलते हैं Chart of Accounts ठीक है उसके बाद होता है हमारा नीचे आते हैं financial year, financial year April to March, January to June यूलाई to June ये प्रिडिफाइन होते हैं जो हमारा इंडिया में चलता है वो चलता है April to Mars तो April to Mars का जो code है वो है predefined SAP में V3 यह सब मैं अभी आपको आगे पढ़ाऊंगा जब आपको यह बिल्कुल किलियर हो जाएगा तो आज की हमारी first वीडियो में जो पढ़ेंगे हम वो हम यह topic cover करेंगे define company तो पहले हम company बनाते हैं कैसे company बनाएंगे company कौन सी यह value जो मैंने जोगी इसको हम SAP में किस तरह से define करेंगे वो हम start करते हैं तो हम आगे SAP में SAP को हम log on करते हैं उसके वाल लॉगन यहां पर मैं अपना यूजर आइडी पासपर डालता हूं यह SAP की first screen है तो सबसे पहले हमें क्या करना है define company तो define company के लिए जो हमारा shortcut है वो है इसका transition code जो है OX 15 मैं आपको दोने तरीके से बताता हूं long and shortcut तो सबसे पहले हम जाएंगे long method के थुरू company कैसे बनाते हैं SPRO टाइप करेंगे हम enter करेंगे SAP reference IMG यहां पर जाएंगे enterprise structure पे definition financial accounting and define company new entries पे क्लिक करेंगे तीक है इसी को मैं short method से आता हूं diet poist screen से OX 15 हम टाइप करेंगे define company का आएगा new entry ठीक है हमने आपर टाइप किया RILG RILG हमने आप किया ठीक है यहां जो भी इसकी detail आपको fill करने है आप fill कर सकते हैं मैं नहीं कर रहा हूं ठीक है उसके बाद यहां पर करेंगे save company बन गई फिर हम main screen पे आते हैं उसके बाद हमें क्या बनाना है define company code define company code कौन से थे यह तो हमारी main company थी यह हमारे company code particular उनके business तो इनको कैसे बनाएगे SAP में इसके लिए पहले long method हम यूज करते हैं यहां पर type करेंगे spro preference img enterprise structure definition function accounting and edit copy delete company code इस पर क्लिक करेंगे edit company code पर double click करेंगे यहां पर आएँगे new entry अब इस screen पर हम shortcut method से आते हैं इसका जो code है transition code है वो क्या है OX02 OX02 enter करेंगे sorry फैल बाहर आजाएंगे बलकुल OX02 ठीक है यहां पर new entries हम क्लिक करेंगे अब हमारा जो company code है हमने type किया BRPL यह देखे यहां पर दो company code दिये है मैंने BYPL BRPL BRPL मैं बना रहा हूँ BYPL पर आप प्रैक्टिस करेंगे BACS राजदानी पावर लिमिटर यहां यहां पर अब इसको हम सेव कर देंगे सेव करने के बाद यहां पर एक इसक्रीन और उपन होगी अब यहां पर आपको साइड डालने है इसकी यह क्या कंपनी है BC राजदानी पावर ठीक है सर्च रिजर्ट किस से सर्च हो लाइक हमने कहा BCS से सर्च हो ठीक है जो भी आपको यहां डालना हो डाल सकते हैं कंटरी कहां पर है इंडिया इंडिया में वी किस रीजन है in which state-wise we all have जो लाइक करते है तो है ज किस तेटेट उनको पर ट्स रीजन है तो ममारा हम डैली का 30 ओन नंबर जो भी आपको अपाको फिल करने फिल करके आप इस पर क्लिक कर दींजihat ऑनेन से कर, East अब है हमारा थेड क्या है अब हमें इसको इससे लिंक करना है ठीक है कंपनी कोड को कंपनी से तो उसके लिए हमारा है एसाइन कंपनी कोड तो कंपनी सिक्स्टी तो हम यहां पर आएंगे पहले हम लॉंग मैथर से जाएंगे एस पी आरो एंटर सिर्फ्रेंस आएमजी एंटरपाय स्ट्रक्चर एसाइनमेंट में फानेशनल अकाउंटिंग यहां पर देख्या आ रहा है एसाइन कंपनी कोड तू कंपनी इस पर क्लिक करेंगे यहां पर आ गए अब इसको शॉड मेधर्ट से आते हैं ट्रेंशन कोड के थू ट्रेंशन कोड क्या होता इसका Os 16 folks 16 यहां पर टैप करेंगे Os 16 तो डेक्ड capita आ गए हूं अब अपनी में पर खलिक करेंगे अपनी कंपनी कोड को को सर्क करेंगे हमारी कंपनी कोड का क्या नाम था वीयार थेलेंटक करेंगे इस Saat आगया कंपनी क्या थी BRPL आ रहा है यहां पर देख रहा है अब कंपनी क्या थी हमारी RILG ठीक है RILG हमने इस कंपनी कोड को इससे लिंक कर दिया अब बाहरा आते है उसके बाद क्या है हमारा Define Business Area तो Define Business Area करना हम है Business Area बनाने के लिए हम कहा जाएंगे फिल से जाएंगे SPRO SAP Reference IMG and Enterprise Structure Definition Definition Enter यहांपर आएंगे Define Business Area यहां न्युवेंटी shortcut method के थुरू आना है आपको तो आपको किलिक करेंगे OX03 अब मैंने यहां पर तीन विजिनस एरिया बनाया है कौन-कौन से हैं हिद्राबाद, बैंगलोर एंड चेन नहीं तो पहले मैंने आपको हिद्राइप किया HYD विजिनस एरिया 4 हिद्राबाद थेक है दूसरा बना लिया हमने बनागर तीन तूसरा बनागर तो इस तरह से आप ठीक है इस तरह से आप सो उन उसके वाद हम इसको सेख कर दिए तो हमने सारा कवर हो चुका है हमारा तो हमने पहले सी का डिफाइन कंपनी अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी है तो लाइक करिए एंड प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू हलो एवरिवान वालकूम टू माई यूट्यूब चैनल मेरा नाम है हिमानश गरवाल और यहां हम पढ़ते हैं एक्सल टैलियान एसे पी एफाइफाइसी ओ मडूल आज का हमारा जो टॉपिक है हमारी जो सीरी चलिए वो चलिए है एसे पी एफाइसी ओ की जो लास्ट वीडियो में जो हमने पढ़ा था वो पढ़ा था अगर आपने वीडियो नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दे दूँगा आपकी ते देख लेना आज इसकी से पी की हमारी सेकंड वीडियो है जिसमें हम पढ़ेंगे डिफाइन चार्ट अप अकाउंट एसाइन चार्ट अप अकाउंट टू को डिफाइन तो आईए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं चार्ट अप अकाउंट की चार्ट अप अकाउंट होता क्या है तो यह चार्ट अप अकाउंट मैंने बना की तिखा रहता है चार्ट अप अकाउंट नथिंग बट यह क्या होता है हमारे अकाउंट्स इसे बोलते हम चार्ट अपकाउंट बेसिकल यह ग्रूप्स होते हैं इनके अंडर हम क्या बनाते हैं जी यह लेजर्स जिने बोलते हम लाइक जैसे एक्जामपल लिया इसमें क्या क्या होता है पहला आपको दिखाए रहा हूं यह हमारा कंपनी कोड हो गया यह इसकी शॉट अब यहां मैंने लियावलीटिया जिसमें मेरी शेयर कैपिटल रिजर्स अपलास है यह सारे अकाउंट इनके इंडर्म लेजर्स पनाइगे यह हमारी असेट्स हो बगई तो जैसे मैंने एग्जामपल लेजर्स पनाइड आग बील रूदिंग् लैजर्स पनाथा बीलिद यहां पर यहां पर जाएंगे spro между emg तो उप मेशनेरेफ न मेकम है तो पर गैसम मेशनाया के निमेश जाएंगे इन फाइन पर हाएन। udah ज़ीस है से अपर अपनेंटे जेलर्स जिसका आपको चार्ट डट Risky यहां पर चार्ट अप अपका नाम आ जाएगा तो अबना रहे हैं बी वाइप यह वह बी यार पील थी हमारी तो मैं सेम नाम से बना जैता हूं इसका शॉट फ़र्म दे दिया चार्ट अपकाउंट चार्ट अपकाउंट फो बी आर पील ठीक है मैंने सेम कंपनी कोड का नाम ही इसने चार्ट अपकाउंट को दे दिया यहां पूछा है किस पर्टिक्लल लेंगवेज में आपको बनाना है हमने इंग्लिष में बनाना है यहां पूछा है लैंथ ओफ जी एल अकाउंट नमबर तो लैंथ हमने जो दिया है लैंथ हमारी जो लैंथ है वो है 6 डिजिट की आप इसको अपने एकोर्डिक दे सकते हो फो डिजिट भी दे सकते हो मैं तो मैं हाँ पर 6 डिजिट दे दो एंड उसके वाइस के क्या करतेंग है सेव करने से क्या हुआ हमारा चार्ट में एसाइन करना पड़ेगा तो इस पर किलिक करते हैं यहां पोजिशन पर किलिक करेंगे और अपना कंपनी कोड डालेंगे जिसके लिए हम अकाउंट मेंटेन करें तो बीवाई पी एर पिल आ गया अब यहां पर आ रहा है चार्ट अपकाउंट का नाम भी हम आने बीवार लिए बीट इन्टर करेंगे और इसे हांपर सेफ करas अब यह क्या हो गया यह चार्ट अपक हमारा हमारे कंपनी कोड जिंक हो गया उसके बाद अब हम इसमें डिफाइन करेंगे अपाउंट ग्रूप अपर अकाउंट में करेंग चार्ट ग्रूप पर किलिक करना है यहां डालाक्ते इसे नमबर ने आप इसको दो Cornically तो अभी मैं सब्सक्राइब कर सकते हो बना रहा हूं भाल भाल नोح करी करने सिक्डिरिट ताइब देदी तो यहां पर सिक्डिरिट टाइब करना पड़ेगा उझे यहां से दिदी या मैंने नाइननाइननाइस रिख एक तरह एक उसके बाद बी अर पी आज वाद के टाइब अपर मैंने देदी असेट्स इसको मैं नमबर ही दे थी थर्ड मैंने विवर पियल यहाँ पर दिया है हमने लाइबिलिटी लाइबिलिटी यहाँ पर इसको उसके आज फिर से बी आएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए फाइल डाउलोड कर लें तो यह बन गया तो इसमें क्या कराया है मैंने बी आरपिल चार्ट अपाउंट हो गया कैपिटल शेर कैपिटल है जिसकी लेंद होगी फाइल यह बनाएं जो भी हम कैपिटल गर बनाएंगे वह इस रेंग बनाएंगे अशेट्स की जो रेंज है वो यह है लाईबिल्टी की यह हो भी तो हमाया चाट अपाउंट त्यार हो गया इसको हम क्या कर देंगे save, save हो गया उसके बाद आते हैं हम retain earning account, ठीक है what is retain earning account हमने profit and loss account यह बनाते हैं trading and profit and loss तो उसमें क्या होता है एक होता है debit side, एक होता है credit side अगर debit side में balance आ रहा है तो क्या होता है हमारा वो profit हो जाता है, अगर credit side में आता है तो हमारा loss हो जाता है तो उस difference को arrange करने के लिए हम क्या बनाते हैं retain earning account SAP में तो यहाँ पर पूछ रहा है चार्ट अप अगाउंट कौन सा है तो हमारा चार्ट अगाउंट क्या था BRPL, हमने एंटर डाला तो हमारा जो भी balance carry forward होगा वो इस particular GL से होगा तो मैंने एक GL जो share capital का था तो उसमें से एक GL 1000 मैं इसको असाइन कर देता हूँ तो यह हमारा retain earning account बन गया है यह basically nothing यह हमारा जो drop it and loss का balance निकलेगा उसे forward करने के लिए हम क्या बनाते हैं retain earning account तो हमने यह 1 lakh इसको डिफाइन कर दिया है अब इसके इंडर हम कोई GL नहीं बनाएंगे विकॉज यह हमारा retain earning account में 1 lakh हमारा फिक्स हो चुका है ठीक है अब 1 lakh एक से हम GL बनाएंगे जो हम next वीडियो में पढ़ने बनाएं अभी next वीडियो में नहीं सॉरी उससे पहले कुछ topics हैं उनके बाद हम GL बनाएंगे इसको हम सेव कर देते हैं सेव हो चुका है तो हमारा जो टॉपिक थे सारे यह कवर हो चुके हैं जिसमें पहले पड़ा हमने चार्ट अब अकाउंट इसका जो ट्रैंजिक्शन कोड कोड होता है OB13 उसके वाज एशाइन Company Code 2 OB62 Define Retain Earning Account OBD4 Define Retain Earning Account OB53 तो यह इसके शाटकट्स हैं सारे तो अगर आपको कोई डाउट है या आपको कोई भी कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए तो लाइक करिए और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माइ यूट्यूब चैनल मेरा नाम है हमान शोगरवाल और यहां हम पढ़ते हैं एक्सल टेलियो नसे पी फाइसियो मार्डू यहां कमपनी कोड एसाइन कमपनी कोड तू कमपनी बिनिस एरिया एंड जो वीडियो थी उसमें पढ़ाता है अगर आपने वीडियो नहीं देखिए तो आप पहले इन वीडियो को देख लीजिए मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इनका लिंक देदूँगा तो डिफाइन और स्कॉड आपे वाइंच देखनी का जा होता है जिमना से प्सक्रिंग देख बिस्कु कर् непेस्में देखानी करते हैं तो क vista कर और सूपिवल कोडम और आपको कईquinho है जैसे 4 special period है, इसमें यह account finalize के use में आते हैं, जब हम account को financial close करते हैं, तो उसके लिए हम use करते हैं, इन special periods को, नॉर्मल जो enter करोगे वो आप in period में करोगे, जो by default SAP हमें देता है, जो by default SAP हमें देता है, जो by default SAP हमें बिल्ड़ा है, वो है V3 for April to March and K4 for Jan to December, तो हम SAP में इन्हें कैसे define करते हैं, वो हम देखते हैं, तो SAP में आते हैं, यहाँ पर हम जाएंगे SPRO कमांड में, SAP reference IMG, यहाँ पर है financial accounting new, then financial accounting global setting, lasers, and fiscal year and posting period, तो यहाँ पर हम पहले maintain fiscal year करेंगे, तो fiscal year हमारा, यह screen है, अगर आपको यह देखिए, जो normal हमारे V3, K4 यह predefined होते हैं, जो इसमें बने हुए होते हैं, April to March, और आपको अपरना नएया create करना है, तो यहाँ से आप create कर सकते हैं, ठीक है, तो मैं आपको पहले दिखा जाता हूँ V3 में क्या क्या क्या, इस पर क्लिक करके, हम period पर क्लिक करेंगे, तो देखिए, बारा period defined है यहाँ पर, वन से लेकर 12 है, पर्टिकुलर डे इस गीवन है, अब हमारा जो यह रिस्टार होता है, आपरेल से स्टार होता है, तो अपरेल में 30 दिन होते हैं, तो पहला ही period हो गया, उसके बाद मई 5 तो यह रूसरा हो गया, इस तरह से ही, और यहाँ पर आ जाता है जन्वरी, एंड फर्वरी मार्च, तो माइनस वन, यहाँ जीरो है, यह माइनस वन, यह माइनस वन करके हमने शिफ्ट कर लिया अपने उननीस वाले पीड़ेड में, तो यह हमारा पीड़ इस तरह से डिफाइन हो गया, ठीक है, उसके बाद हम इसे अपनी कमपनी कोड से तो आसाइन कमपनी कोड इस के नीचे यी है, तो हम अपना पोजिशन पे कलिक करके अपना कमपनी का कोड डालते है, हमारा कोड ता है 231. बस आप यहां पर टाइप कर दी वी 3 और एंटर कर दीजिए यहां पर देखिए यह वी 3 आपकी कंपनी से एसाइन हो गया अप्रेल 2 मार्च & 4 और यहां हम इसे सेप कर देते हैं तो इस तरह से हम डिफाइन करते हैं इसका एक शॉटकट का है टिकोड का है इसका डिफाइन करने का ओवी 29 & एसाइन करने का है ओवी 37 तो इससे next class में हम पढ़ेंगे define posting period variant, assign posting period variant to company code & define open and close period तो मुझे आशा आपको वीडियो अच्छी लगे होगी अगर वीडियो अच्छी लगे है तो लाइक करिए शेर करिए & प्लिस सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू Hello friends welcome to my youtube channel मेरा नाम है हिमान शोगरवाल और यह हमारी SAP series की 4th वीडियो है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं define posting period, assign posting period, variant to company code & define open and close period तो यह सारे content हम आच पढ़ेगी इससे पहले हमारी 3 वीडियो आ चुकी है अगर आपने नहीं देखिए तो description में में आपको उसका link देदूँगा तो आप महा से इसे देख सकते हैं और playlist में हमारी यह पूरी series है तो आईए स्टार्ट करते हैं posting period variant, first of all posting period variant है क्या? मैंने इससे previous class में आपको पढ़ाया था fiscal year variant उसमें मैंने आपको year define करना बताया था कि हम कैसे year को define करते हैं अब बात करते हैं posting period की, posting period basically control करता है period को open and close करने में कि हमें कौन सा period open करना है कौन सा close करना है suppose मैं April के मन्त के काम कर रहा हूं, अब April का मन्त फिनिश हो गया है, अब इस्टार्ट हो गया है May तो हम क्या करेंगे? अप्रेयल के period को close कर देंगे और May के period को open कर देंगे हमारा posting period variant, इसका जो shortcut है वो है OBB, तो आइए इसे sap में करते हैं, sap में आने के बाद, shortcut t code मैं आपको OBB, बता दिया है, बट मैं इसको long cut से बता रहा हूं आपको, SPRO में जाना है, SAP reference IMG, then financial accounting new, financial accounting global setting, global parameter for company, sorry lasers, fiscal year and posting period and posting period, shortcut है OBB, तो यहाँ पर आरा है define variant for open and posting period तो हम define करते हैं, यहाँ पर new entry, तो हम क्या define कर लेते हैं अपनी company code के लिए, BRPL ही define कर लेते है, PPV posting period variant for BRPL, ठीक है, यह variant है ना की company code, आप नाम कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद सेव कर दोते हैं, यह सेव होगी हमारा, अब इसको हमें assign करना होगा इस variant को अपनी company code से, तो इसे लिंक करेंगे हम, लिंक करने का क्या होता है, shortcut OBBP, हम उसी कहां गए SPRो में, financial accounting, global setting, lasers, then posting period में, यहाँ पर है assign variant for company, तो यहाँ पर हम अपना company code सेच कर देंगे, यहाँ पर कुछ नहीं है, तो हमने जो नाम दिया था वो दिया था BRPL, मैंने same name दे दिया है, इस confused मतोना आप, then save कर देंगे, save हो गया, back आते हूं, उसके बाद करते हैं, open and close posting period, तो यह ही है main, चलिए इसमें आते हम, इसका जो shortcut है T code है, वो है OB52, इससे ही हम open and close करना सीखेंगे, ठीक है, तो आईए इसे बनाते हैं, तो आप जैसे इसे पर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, open and close posting period में, तो यह predefined बने हुए है, तो हम इसको बनाते हैं, इसमें बनाने के लिए, यहाँ पर new entry आ रही है, new entry आप क्लिक करेंगे, देखेंगे, सबसे पहले आ रहा है, सबसे पहले, plus, plus for valid for all accounts type, valid for all accounts type, अगर हम एक इसको डिफाइन कर देंगे, तो यह सारे account type पे valid हो जाएगा, अगर हम इसी को डिफाइन करेंगे, तो हमें problem कहाएगी, अगर सुपोज हमें customer का, हमें back date में कोई entry माननी है, या कुछ entry हमाई छूट गई है, वो करनी है, तो हमें only customer के लिए period open करना है, तो हम वो नहीं कर पाएगे, यह सब के लिए, अगर हम इसको डिफाइन करेंगे, त को बिफिटी टू, यह देखिए, यहाँ पर इंडिवी अलग बना रखा है, सब के लिए, देखिए, प्लस ए, डी, के, अम, यह क्यों बनाया है, इससे हमें benefit होगा, कि हमें अगर किसी particular सिंगल का हमें period close करना या open करना है, तो वह हम कर सकते हैं, तो account type का यही third day, कि अगर हमें customer के period को open करना है, तो D, customer के लिए D है, vendor के लिए K है, C material के लिए, GL के लिए S है, तो इस तरह से हमें अलग-अलग account type के लिए, अलग-अलग periods हम डिफाइन करेंगे, तो मैं इसका shortcut कर ल आखे यहां पर हमारा variant हमने, क्या variant बनायाँ था? हमने बनाया था — b r p l तो हम सब में b r p l औ भी present Nest कर देगे ब v e r p l अलग भी कर देगे b r p e l व E r p l सो हमने सब accountrekो यहां डe пр p l मैंने copy करके कीआ कीए अब यहां पूछ रहा है, account type यहां सारे रिसाट होगए, अब यहां पूछ रहा है, from account and to account, from account बनावगा, अगर मैं suppose यहां पर देता हूं, one से लेकर, hundred तक, तो इसका मिलब क्या होगा, एक से लेकर, hundred तक के जितने भी मेरे account होगे, यह सुपोज मैंने एक लेजर बनाया पहले नंबर का ऐसी एकाउंट में बताया था कि इसमें नंबर्स होते हैं जब हम चार्ट अपाउंट के लिए करेंगे तो जो इसके अंडर जब लेजर बनाएंगे तो पहले का आएगा जो यह सीरीज चलेगी वान उसका टू थ्री फोर ऐसी तो अगर मैं यहां पर नंबर दे दूँगा अगर मैं तो उतने तक के लेजर के लिए ही एपलिकेबल होगा अगर सुपोज फूचर में मैंने उस नंबर से ज्यादा का कोई लेजर मना दिया तो वह उस पर एपलिकेब यहां पर हम कैश कर देते हैं इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं ठीक है जाट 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 तो इस तरह से हमने कर सकते हैं अब हमने पीरेट दिया यहांपर फ्रोम 1 तुछ 12 इसका वल्लब एक से लेकर बारा तक के सारे पीरेट अन हो गए अगर हम यहां पर देतें वन से वन तो पहला अप्रेल का पीरेट ही ऊपन होगा तो से टू कर पारेल के बाद मई अगर 1 से 2 कर देंगे तो April and May इस तरह से हम पीरिड को open and close करते हैं तो मैं यह पूरे देता हूं 12 हमने इयर डिफाइन कर दिया और special period आप यहां से डिफाइन कर सकते हैं 13 से 16 चार special period में आपको बतायते हैं तो वह हम यहां डिफाइन कर दिया 12 चार उननेस 12 चार उननेस ऐसी हमें सब मैं डिफाइन कर देंगे तो इस तरह से हमारा period डिफाइन हो जाएंगे तो आपको अगर किसी का भी period को open करना है तो आप यहां से period को change कर सकते हैं जो period आप close कर देंगे उस period में आप entry नहीं कर पाएंगे अब entry करना हम आगे सीखेंगे उसमने आपको पर चलेगा कैसे करते हैं अब इसको में अंटर कर देंगे अब यहां से save कर देंगे यह data हमारा save हो गया तो आज की class में हमने पड़ा इसे पहले classes में मैं आपको पड़ा चुगा हूँ यह हमारी वर्सक्राश ती इसमें हम पड़ने वादे हैं अगर आपने वीडियो नहीं देखिए तो आप मेरी डिस्क में जाके चैक कर सकते हैं जहंत कोई भी entry pass करते है नौर्बन तीक है उसमें हमार पास क्या fields होती है जैसे मैं एक entry करी salary expense account debit to bank अब इसके अंदर मुझे narration डालनी है आप क्या पार form पढ़ते हैं कुछ fields ऐसी होती है जो आपको mandatory होती है इसे हम प्रेक्टिकल अभी करेंगे तो इसमें कौन-कौन से पहला है यह सब्सक्राइब में फिल्ट जो होती है वह हाइट रहती है जैसे मैंने एक जांपल दिया है यह quantity हाइट कर रखते हैं इसका बी है require mandatory field इसके लिए हम यूज करते हैं इसका जो टी-code होता होता है सब्सक्राइब करने के लिए तो इसका जाना है तो और नहीं से जाते हैं और अगर आपको सब्सक्राइब कर दो जाना है तो यहां पर तो देखे यहां पर रेकाइब कर दो आउस्क्राइब कर दिया दा कर दर दो दो अखिए जो पाथ है वो यह है financial accounting new जाके आपको जाना है यह लेजर्स में अप्सेन आएगा आपको यह आपको नवा है और अगर आपको अपना बनाएं तो जहाँ जाएगे तो हम इसके अन्दर वैज्टर बने हुए से देखिये देखियों में हम करेंगे यहां से कॉपी करेंगे और अपनी कंपनी के लिए के लिए के लिए के लिए कि पुछेंगे और जितने इसके देर हमारे गुरूप से हमारे हाँ पर कोपी होगा है इसमें हम चेक कर सकते हैं अब इक होता है यह सब के लिए अलग अलग है जैसे जैसे आपने पर यूज करेंगे तो आप इसके जाना चाहते हैं तो फिर दिस्टेटर्स के लिए करता हुए है सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर देकी ऑप्शन आ रहे हैं एसाइन नंबर नंबर सब्सक्राइब करना चाहते हूं यह डिपैंट करता है आपकी कंपणी कि किस इस आप से कोन सी फिल्ट अलाव करना चाहती है कौन सी हाइट रखना चाहती है कौन सी रिक्वार करना चाहती है किस तरह से हम फिल्ट इस्टेटेस वैरेंट को यहां पर सेंग कर लेंगे यहां बन चुटा है ठीक है अब इसको क्या करना है एसाइन करना है तो यहां पर आ रहा है अब हमने इसको अपने लिंक कर दिया है सब्सक्राइब करना हे अजय करना है तो हम एंट्री पास करेंगे तो यह हमारे यूज में आगे तो इस तरह से हम गैरेंट को डिफाइन करते हैं और एसाइन करते हैं तो इसके बाद जो हमारे टॉपिक आएगा वो आएगा तो मुझे आशा आपको वीडियो चे लगी है अगर आपको बीडियो अची लगी है और आपको करिए अधी सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू है लो फ्रेंड्स वालकम तो माई यूटूब चैनल मेरा नाम है हमाई शोगरवाल और यहां पढ़ते हैं एक्साट एलियन सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लिए तो आई यह स्टार्ट करते हैं हैं तो इससे पहले मैं सब्सक्राइब की पांच क्लास हो चुकी है अगर आपने वीडियों नहीं देखिए तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर सब्सक्राइब को में जाकर हमाँ पर देख सकते हैं तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वह रहेगा डिफाइंड डॉकुमे टाइप होता क्या है सब्सक्राइब करते हैं इस तरह से ही जिस भी तरह के आप डॉकुमेंट पोस्ट कर रहे हो उसके अकॉर्डिक हमें अजुक्त में अगर पोस्ट कर रहे हैं तो आप करेंगे डॉक्त कर रहे हैं कर दो मैं कश्ट्मर का इंवाइस हर रहे हैं तो डिया रहे है तो मैं SAP में आ चुका हूँ तो यह SAP की मैं पर्स इसकी इंपर हूँ तो अब हमें इनको बनाते कैसे हैं वो देखते हैं तो इसके लिए हम क्या जाएंगे SPRO SAP reference IMG यहाँ पर जाएंगे financial accounting new and financial accounting global setting document and document type यहाँ से हम define document type पर फिलिक करें तो यह हमारे अगर आपको अपना बनाना है तो अपनी वेंट्री भी create कर सकते हैं अगर आप अपना बनाना चाहते हैं यहां से क्लिक करेंगे अपना document type का नंबर और जो भी आपका नंबर है यह आप define करना चाहते हैं वाइड डिफॉल्ट सारे बने होते हैं तो बनाने को जड़ते हैं आपको यहां आपको बात करते हैं हम नंबर रेंज की नंबर रेंज क्या होती है ऐसे पी में जब हम एंट्रीज करते हैं तो हमें नंबर ही डिफाइन करने करते हैं नंबर ही होती है जैसे हमने हम नंबर ही यहां से भी आपको यहां से लिखाया था कुल गाया को किसा का सबस्क्राइब करना कि यहां से चप्राइब अब नमबर रेंज होती है वो डॉक्मेंट जो हम पोस्ट करेंगे उसके अब अग्वारी एक्जांपल ले रहा हूं मैंने टाइप किया वन से लेकर अब मतलब क्या हुआ एक से लेकर सौ तक नमबर इसमें जी यल जो हमारा ऐसे डॉक्मेंट को हमने दे दी अब हम पहला डॉक्मेंट विपोस्ट करेंगे की यह पोotch को क्यों नंबर 1 waar यहां और तो इसको एक एक करके डालोगे तो इसको आपको इससार दिखाता हूं करशे डालगों सब्सक्राइब तो इसके लिए तो हम आएगे नीचे हाप पर डॉकुमेंट के नीचे ही है डॉकुमेंट नंबर रेंज हम इसको क्लिए कर देखिया अब आरा डॉकुमेंट नंबर रेंज कॉपी टू कंपनी पहले हम चेक करते हैं इस्टेंडर्ड जो सब्सक्राइब नंबर रेंज बनी होती है स्टेंडर्ड कंपनी होती है कॉपी करना वन वान आपको बता दिया है अब हम इनको कॉपी करेंगे कंपनी कोड में अब कि अधिस्कल एयर को इसकल यह जो था वहां था नाइन टीन टी तो इसके लिए था वन नैने में तो कंपनी कोर्ट सोर्स कंपनी कोड कहां से आपको कॉपी करने तो हमें कॉपी करने है से कंपनी कोड कौन से कंपनी कोड में कौपी करने हमें बी आर पी ठीक है अब इसको हम एग्जी कुछ ला यू है ये सारे इंटर्वल एड होग है अब हमें करेंगे 2019 में करेंगे अब 1992 के कॉपी करेंगे कंपनी कोड किस कंपनी कोड करने आपको बी आर पी आर पी इसको एक्जीट करने है और यहां यहां पर डालेंगे बी आर पी इंटर्वल पर देखें इस तरह से हम डॉकुमेंट टाइप और डॉकुमेंट नंबर रेंज को डिफाइन करते हैं ऐसे तरह की आपको इंट्रेस्टिंग वीडियो मिलते रहेंगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए और प्लीज सब्स्क्राइब मैं चैनल अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो में डिस्क्रिप्शन में आपको इंक लिंक देखें आप महां से जाज़े पढ़ सकते हैं तो आज का में टॉपिक रहेगा इंट्वाइंड टॉल्एंस ग्रूप बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है और बहुत कंक्यूजिंग भी है तो आप इसे जहान से समयना हूं बैसिकली होता क्या है तो टॉल्एंस ग्रूप को एक इसे तो बैसे करें तो टॉल्एंस ग्रूप और इंप्लॉई किसी ही होता है ता मेक्सिम अमॉंट पॉर वीच एंप्लाइज पर्मिटी की वोस्ट एड्यॉक्यमेंट इसका वल्लब यह हुआ कि मैक्सिमम अमॉंट हम इसमें डिफाइन करते हैं कि कितने अमॉंट तक का ड पोस्ट कर सकता है तो वह एक लाग तक का ही कर पाएगा उससे ज्यादा का अमॉंट पोस्ट नहीं कर पाएगा ऐसके हुए उसके बाद है मैक्सिम अमॉंट पोर वीच एंप्लॉई पर्मिटी टू एंटर लाइन आइटम इन्हें कॉस्टमर और वाइंटर के लिए हम पर्मिट अर बिबलं के कि एंप्लॉई की मैक्सियुम लाइन आइटम हम सेट करदेंके कि इतनी याई इटम का ہी वह एंटर कर सकते के कि कितनी पर्सेंटेज हम उसे अलाव कर रहे हैं और डिफ्रेंस जो भी होगा डिफ्रेंस अब इसे एक सिंपल हम लेंग्विज में समझाएं इसमें मैंने एक नीचे दिया है जिसमें लिखाए सीनर मैनेजर है सीनर मैनेजर को हमने दिन लिमिट बंकरोगा कि जो सीनर मैनेजर है वो एक करोण तक का डॉक्मेंट पोस्ट कर सकता है उसके आद इसमें क्या होता है कि इसमें हम पुछ गुरूप्स क्रेट करते हैं पीन क्रेटेगरी हैं तीन कि तदा के ग्रूप माल लेते हूं ग्रूप वान ग्रूप टू एंड ग्रूप थरी इसमें अलग-अलग परसान है जैसे इसमें ए है वी है सी है टी कर आप ऐसी ग्रूप्स में हमारा तो यह ग्रूप वन हमने तीन काटेगरी आपने इंप्लोइज को आपने 3 काटेगरी में तीवाइट कर देंगा तो इसके ग्रूप 1 ग्रूप 2. ग्रूप 1 में जो है हमारा ग्रूप 1 को हमने लिमिट दे दी कि 1 लैक्स यह सारे गुरूप बन वाले हैं इसके गुरूप को हमने लिमिट देजी लाइक को 50 लाइक तो इस तरह से हम इसमें ऐसे पी में गुरूप डिफाइन कर देंगे कि किस पर्टिक्लर गूरूप में कौन सा पर्सन आता है तो उसके अकॉर्डिंग हम उसकी लिमिट सेट कर देगे तो इसका दर ट्रैंशिशन पर होता है वह भी चाहिए से ऐसे पी में करने के लिए हमें कहां ना पड़ेगा इसके लिए हम जाएंगे स्पी आरो में स्पी रेफ्रेंस आयम जी फाइनेशल अकांटिंग नियू फाइ इसके बाद आना है हमें ओपन आइट्व क्लियरिंग कि इसका दाना है क्लियरिंग डिफ्रैंस यहां पर आ रहा है डिफाइन टॉलेंज ग्रूप पो एंप्लोई तो आपको हैं नियू एंट्री पर क्लिक करके अपना नया डिफाइन करना है तो मैं इसको पहले निकल लेत अगर आप नहीं बनाते हैं जैसे इस कंडिशन मैंने ग्रूप नहीं बनाया तो जितने भी कंपनी कोड में इस कंपनी कोड में जितने भी आपके एंप्लोई होंगे वह सब के लिए यह तो आपलाई हो जाएगा और अगर हम ग्रूप अलगलग डिफाइन करेंगे तो हमें अलगलग यूजर एसाइंग करेंगे तो इसके बाद हमने यहां पर है अमांट पर आइटम क्याई करिंगा, अचिंग Cam in almost cash discount per line item, CashDiscount हमसे mad 5%,-5% का डिस्काउंट हमें देना हा उससे ज्यादा कि अगर हमbijan entry pass करेंगे तो यह entry हम अलाव नहीं करेंगWelcome इसके आजा पर्मिट पेयमेंट डिफरेंस इसको आप जयाने समझें इसमें क्या है रेविन्य और एक्सपेंस इसमें मैंने क्या करा है 100-100 उती जाल दिये हैं और परसेंटेज कितना है 1% & 1% और Cash Adjustment Account 100-100 तो इसका मलब क्या हुआ देखिये जैसे मैं आपको एक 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 जामपल देखा हूँ जैसे सुपोर्ज हमने एक सैलरी के करी या कोई पर्चेस के शोड़ पर्चेस किया ठीक है उत्ते का पर्चेस किया हमने सौर अज़ा हजार रुपे का पचेस किया है ठीक है तू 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 एंड़ है ठीक है हमने यहां पर पेइमेंट करी इसको तूपजास अब डिफ्रेंस कितना आया एस पर अकाउंटिंग एंट्री हमें जो हम एंट्री करते हैं वह कैसे करते हैं कि डेबिट साइड और केट साइड सेम होती बट इसकेस में क्या हुआ कि मैंने नौसोपचास की मट गरी बट हजार रुपे का हमने पर्चेस किया तो पचास रुपे यह जो पचास रुपे एक पर्सेंट दिया है तो अगर आपका डेदा का है इसको कर देता हूं 10% 10% 10% अब मैंने यहां तो जो पर्चेस किया वो 1000 रुपे का था अगर 1000 रुपे का 10% करेंगे तो 100 रुपे याएगा ठीक है लेकिन अगर हमारा डॉकमेंट यहां पर बड़ा हो अगर हमारा डॉकमेंट हो 10,000 का इसमें क्या होगा इसका 10% कितना होगा 1000 ठीक है बट हमने यहां पर दे दिया 100 रुपे तो इसमें से जो भी लोर होगा तो किसको पकड़ेगा 100 रुपे को ना की 1000 रुपे ठीक है ना कि हमने 100 रुपे यहां 10% अगर वो डॉकमेंट है वो जादा पर जादा का है तो जोनों में से जो भी लोर होगा वो उसको पकड़ेगा तो इसका मलब 100 रुपे तक का डिफ्रेंसी वो उसको अलाव करेगा और कैसे कितने के लाव करेगा 100 रुपे की तो इस तरह से हम अगर तो यहां पर यहां पर उसके बाद बनाते हैं तो यह जी यह के लिए होता है तो यह भी हम बना चुके इस पहुंद कि यह जारा बेयार पेल के लिए बनाया था हम ने बीयार पेल के लिए हमने 50 रुपे का पचास-पचास रुपे का टॉलेंस दे दिया है जील के लिए टैबिट को स्टिंग के लिए 50 परसेंटेब बिचया वर इस लोगा तो यह एक बना रहे है अब एक और आएगा वेंट कर दो सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छ लगए तो लाइक करें शेर करें और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू कि आज हमारी सब्सक्राइब की आठवी ग्लास है जिसमें हम सीखेंगे कि मैं जे नरेडर प्रिशन सी सब्सक्राइब मरें इसला काता धा ये जर्यर करेंषन परका इस थे हैं और आप नहीं देखेंए थो सरे छो कि आता ये हैं जर्न लेजस्ट्रेशन से जर्सक्राइब करते हैं जर्ट हम आ इसे समझते हैं जर्ण कोई भी डॉकुमेंट एंट्री पास्ट करते हैं तो यह सब्सक्राइब करें स्टाइब तो यह एंट्री का होगी हमारी थे हमारी cash account debit एक पाउंट के एक पाउंट को पहले हमें कोई बी एंट्री चाहे कोई भी सॉफ्टेर रहे का आप आपको टैली आता हूं तो टैली में भी हम पहले लेजर्स बनाते हैं उसके बाद हम पहले बनाते हैं फिर उसके बाद उनकी रखुमेंट कोश्की होती है तो केश लेजर बनाना पढ़ेगा और किसका चाहर अब जब आपने चार्ट आप अब इसमें क्या था हम नंबर सीरिज यह मैंने यह बना के दिखा दिया तुछ इसमें सीरिश क्या है कैपिटल एक लाग से स्टार्ड है और वंड नाइन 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 तो अब इसको डिफाइन को डिफाइन करना है यह आपको समयना है कि यह किस पर्टिकुलर कैटेगरी से बिलाऊना है कैश हमारा है तो पहला बनाएंगे चैसे बनाएंगे यहां पर एक आजाएगा फिर ने कंप्यूटर खेंद लिया तो दो एसी हमने उसके बाद कुछ और प्रोडक्ट थे मशीन थरी दी तो इस तरह से सीज हमारी ही चलती रहेंगे ऐसी कैपिटल का लिजर बनाएंगे तो कैपिटल का यहां पर एक लाक बट एक लाक मैंने जब रिजर्वेंस अप्लस का एक एक अगांट बनाया तो इसके लिए बन इतने तक यह बन सकते हैं तो इस सरह से हमारे एंट्री कोस्ट करेंगे लिए अगे हम आप यह शॉटकट होता है अगर आपको बाइपास जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा फाइनेशिल एकाउंटिंग वह एकाउंटिंग उसके बाद जनल लेजर, मास्टर रिकॉर्ड, जी एल इंडिविजल प्रोसेसिंग और शॉट्ट क्या है हमारा एफ एस डबल दीरो मैं सारे टीकोड की लिष्ट आपको प्रवाइड करा दूने आगे तो अब हम कौन सा लेजर माना रहे हैं पहले लेजर क्या हमारा पहला हमारा कैश काउंट का स्टाइड क्या है टूलेक्स है तो अम यहां पर क्या प्रोटिय देंगे तो यहां पर क्या हैंगा अपना यहां पर आप चेंज कर देना जो भी आपकों पर लिए इसमें आप जी ल बनाना चाहते और उसके बाद सिरीज नेंग्स तो पहला ले इसके अब यहाँ पर है डिस्प्ले एडिट क्रिएशन एंड टैम्पलेट को पहले मैं आपको एक क्रिएट करके दिखाता हूं क्रिएट करते ही देखिए यहां पर चार्ट पर कंट्रोल इन चार्ट पर यहां पर दो ऑप्शन है प्रेंडल अकाउंट एंड बैले शीट तो आप यहां पर देखे ओपन हो जाएगा अगर सुपोज हम कोई और यहां पर कुछ अगर हम चुछ करते हैं तो यह क्या देगा मैं एक्स्पैंस अली डिफैन कैटिग्री 4 לב को पर दो हमें क्या सफेट करना पड़ेंगे अब यहां पर कि आप शॉट तक क्स्ट कर देखिए मारा श्यर्ट मैं लाग्पर दीन कैश ठीक है तो cash account and cash account ही होगी हमारा उसके बाद हम आएंगे control data इतना सब्सक्राइब आगे होगा आपको इसके बाद आएंगे control data पे control data पे account controlling company code currency के हमारे account currency इसके बाद यह जो options है यह सारे हम आगे यूज करेंगे आगे बढ़ेंगे अभी मैं इने यूज नहीं कर रहा हूं वह simple account currency ले लिए और इसको इसके बाद open line item यह हम आगे पढ़ेंगे tolerance group इसका रहता है line display line item display जब हम इस laser को check करेंगे तो यह कैसे display करेंगे शॉट तो हमने कहा यह शॉट हो posting date के recording अब ले लिया posting date अब जब हम GL को check करेंगे यह यह हम entry करने के वाद आगे यह हम चेक करेंगे तो उसमें क्या होगा कि posting date के recording कि पहली entry जैसे यहां पर मैंने entry दिये एक अक्टूबर को उसके बाद को cash entry आगे जो अक्टूबर को तो पहले first की दिखाएगा फिर second की and so on posting date के recording क्या हो जाएगा यह short हो जाएगा उसके बाद second आते हैं cash create bank and interest यहां पर आगा अब इस यहां पर आप अगर यह वीडियो में नॉर्मल जी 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 लेता हूं और इसका डबल क्लिक करेंगे तो यहां पर चेक कर सकते हो अगर यह वीडियो नहीं देखिए तो आप देख लेना क्या है इसके वाद हमें इससे क्या कर देना है तो यह हमारा जी एल प्रेट हो चुका है एक जील हम एक ही बाद बनाएंगे अब दूसरा क्या है दूसरा जील हमारा क्या क्या कोड है किपिटल के लिए हम देंगे हां वन लाइक से स्टारर और यहां क्यों वन लाइक हमने रिजल्स अप्रेस के दिये हुगा एंटर कर देंगे अब कैपिटल एकांट किसमे या बैलेंस सीट में आते है प्रोपिट और गों कि यहां पर यह पूछेगा तो हमने यह पर कहले यह योड कि यह चापिछ रहा है शौर्ट टैक्ट कर डालना है अपको में डाला है बढ़ें ने कि शिएर कैपिटल अध्यर डाल दिया हमें शेर कैपिटल एक्काव इसका इनकर्ण डेटा में आएंगे वह सेम चीछ पुस्तिंग लाइन आइटम पुस्तिंग शॉट के करना है हमें कोस्तिंग डेट के एकॉडिंग शॉट करना है और यहां पर हम वही ले ले सब्सक्रान नंम अरफ मेड़ें के अंधों c तो सब्सक्रान करें १िर हमारा ट्यारा इसके बाद हमारे की इंठी है क्या है आफिस सना सब्सक्राइब ओक इसलीकान मेंगण पूर क्या यह किसना ईका इक्सारा है फोरड से श्चार्ड के श्चान है ॺ्रॐ करेंगी अजहां पर हम कि cricket क्र थिए एक्सपैan किसमें उता है profit and loss में एक्सपैंश किसमें राते है वाभेज़ जो यहां पर ले लेगे हैं अप्सक्राइव संए ऐसरे ऑफिस शाय करेंगे मुख्षॉD शॉर्ट करें देटा को इसके बार इनियों है हमारा कि इसके बार नेफ्स कोन सा है हमारा रेंट अख्रेंसस के इन एक्सेंसिहां बणाते हैं । सर्द के बाद एक फिर तीन से सीरीस जलते रहेकगी जितने बीख्सक एक्समेंस he यसी बनते रहेंगे, तो 1 आ गया, तो किसके profit and loss में आएगा, expense, यहाँ पर क्या आगया हमारा, rent expense account, इसके बन गया, उसके बाद हमारा कोन सा है, professional fees, हमें receive हुई है, professional fees, तो यह हमारी income है, तो income का किसे start है, 5 lakh से, तो यहाँ पर, 5 lakh कर रहेंगे, enter, तो यहाँ पर income भी हमारी profit and loss में आती है, तो profit and loss चेक कर लेंगे, और यहाँ income select कर लेंगे, तो यहाँ पर क्या एगा हमारी, में देखने अग्डा, उनल, दो यहाँ थी, तो यहाँ ठीक है, थी है, यहाँ भी पोस्टिंग देज़ आए कर रोडि, जी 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 रो वान एंद सेट अब नेक्स कौन सा बनाना है हमें बैंक अकाउंट बनाने के लिए हम तसमें जाएगे यह-ऊ ऐसे हुआ को था था इसको क्या है रजी 16 से 2 से डुब बैंक को कृता है हमेरे चाहित ढर्लाइज़निय में टेंक को है उ तक हम इसको क्या कर सकते हैं का इस neighbor क्यों करेंगे कि यह बैलेंशीट में आगा बैंक काउंट बैलेंशीट में आता है तो असेट्स नहीं पर हमने दे दिया कि एज़िटी एसी बैंक एकाउंट कि इसके बाद लोकल कुरेंशी लाइन एक्टम डिस्क्रेग होई एट के कोडिंग स्वाट करके देगा कि इसके बाद एकाउंट के लिए हां पर लिए यहां पर जीजिरो फाइब यह बैंक अकाउंट के लिए ग्रेंट से जीएल हमारे सारे तजार होचुके हैं इतनी इन पांच एंटी लिए आप और प्रेक्टिस करना है ना इंटीस की ठीक है इतना तो मुझे आसा आपको सुन जाने कि बने है कैसे बने तो आपको तो इसके लिए गणिक है तीन धीस्पे अरा यहां पर लिखेंगे डिस्प्ले डिस्प्ले एकाउंट विशीसंडी ट्री चेक टुम्हां हमं वॉत अब शामआपस जाएंगे और डुबारा शेते आंगे एकाउंगे यह देखिए अब यह नविगेशन प्री में आ गया अब अब एक है एक है एक्सपैंस में दो है एक है इंकम में हमारे टोटल एक अकाउंट है तो यह अगर आपको किसी एकाउंट को एडिट करना तो उस पर क्लिक करिए और यहां पर देखें एडिट का उप्शन है जैसे आ कुछा है और आप कुछिए काउंट को इस कंपनी प्लॉड करना या कौपि करना कि किसी एकाउंट को कॉपी तो इतना सब्सक्राइब आ चुका है अब हम करते हैं एंट्री पोस्टिंग के लिए हमें क्या करना है यहां जाना है एक्वाउंटिंग में कि जैनल लेजर कि डॉक्रुमेंट एंट्री एंटर जी एल एक ठीक है इसका सॉट्कट क्या होता है है कि इसका सॉट्कट होता है कि कर भी कि इसका सॉट्कट होता है अब यहां पोल ला है डॉकुमेंट डेट तो पहली डॉकुमेंट डेट क्या है इसका सॉट्क जाने डॉक्त डॉक्त अक्टूबर 19 को हमें यह यह एंट्री पोस्त पर निए कि क्या है थे टेक्स किया हुने क्या लगाई है कि अब पहले यहां पर देखिए कंपनी कोट किया रहा है कि हमारे कंपनी कोट कोट करना पड़ेगा हमारे कंपनी कोट को निक्राव फील बाब होस्ते तो नहीं अपने डॉकुमेंट डालना है उसके गॉपन्ट डेक्स अब यहां पर क्या आञा है बेट क्या है इंट्री का है हमारी cash account debit to capital account cash account debit हो जएगा cash का हो जएगा हमारा debit और capital हमारी का हुजाएगी यह एंट्रेय भी सेव नियोगे इसमें दिखने है क्या राएगी अद इस अट्र लेना था है अग्या जेर कपिट नियुक्त क्या होगा हमारा कि इतने से वाइब लर तो इसके लिए इसे में एंटर कर देंगे अब आ रहा है अब देखें जब भी कोई आर आती है तो इसको कि आ इसे चेक कर यह क्या है कि अब टॉल लेंस के लिए कुछ कह रहा है तो इसको हम प्लिक कर लें और लेंस तो पर रख लिए लुट बाद बाद से थे जाता हुआ है कि अब एक एक पूल रहा है एन एंटी रिक्पाइर इन आइटम टैक्स फिल्ड इस्टेटस जो हमने मैंने क्या करा था इस्टेटस में देखे में आपको बिखाया दा हूं इस्टेटस में टैक्स्ट फोने रिक्पाइर एंट्री कर दिया था कि अंशने अंटिंग नियू रेजर विल्ड नहां पर आएंगे हम बी आर पी यल कि यहां पर क्या करने से क्या हो रहा है जो मैं एंट्री पास करने तो यहां पर क्या मांग रहा है एंटर टैक्स करना पड़ेगा कि यहां करना पर होगा है तो एंट्री अब इसे सिमुलेट करके देखते हैं एंट्री क्या होई देखें अब जो हमने अभी तक सेटिंग करें वह यहां आपको सुन आईगी डॉक्मेंट टेक अक्टिमर होगी कंपनी कोड बीर्पल कंपनी कोड बनाया था हमने फिसकल यह कि अप्रेल का अप्रेल मई जून जुलाई अगस्नबर अपरेल का फर्स्ट पिरिड़ होता है तो साथमा प्रेंसी आयना है हमने जोग जिल बनाया था महां पर इया यह हमारा पाइटम केटेगरी हमने डिफाइन नहीं करी है तो इसके लिए हम क्या करेंगे नहीं के लिए ज़िए इसके लिए या कि माहरे आये यागे है अब इन्य surrounded शांगे फाइनेस अकांटनेगे इंव है कि के इन बैज के लिए कि gonna सब्सक्राइब करें कि अपने जिदने भी आपने चार्ट अपर इसके बाद हमारा थ्री लेक्ट था इसके बाद पूर लेक्ट पूर नैंटीन है और लाश्ट हमारा था फाइव इसके बाद एक्सपेंस से यहां पर एक्सपेंस आ रहा होगा और यहां पर आ रहा है और यहां पर आ रहा है कि अब देखिए अब यह थीक होगा सीमिलेट करेंगा हम इसे सिमिलेट हो गया अब इसे पोस्ट करेंगे जैसे हम इसे पोस्ट करेंगे एक डॉकमेंट नमबर ऍमरेट दुबार्शा हमारा करना करना करेंगे एक बार दुबार कोश्ट करेंगे लिख वल फाहर मत्साइब बदे बिस hawai Bible क्यास runs रडिये मार और ये मार रप is 55,000 क्यास सिर्ट फिस बने सिंलेट है झुड़र बाउस झालेट है अधम देखे हमार डॉकमेंट नमबर फाव डॉकमेंट वन 0000 वास पॉस्ट इन कंपनी कोड है थीक है वह मारे डॉकमेंट कोस्ट हो गया है अगर हमें अगा हमारा दॉकमेंट पोष्ट कोर्ण कि दूसर डागुमेंट क्या है ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट डाविक फूट अब जीएल को पोस्ट करने के लिए हमार पास दो ट्रैंजिशन है एक को मैंने ये बता दी आपको अब भी 50 और एक होती है एक अब मैं एक जिरो टू को भी आपको एंटे करके दिखा जाता हूं करेंगे यहां पर करेंगे यहां यहां पर मैंने फर्स्ट अक्टूबर जो आपको ठीक लेगे आप उसका इंट्री पास कर सकते हैं कि पोस्ट पोस्टिंग की पोस्टिंग की क्या है हमारी 40 40 आपको दिखा देता हूं मैं कि पोटीव मैंने फ्को पताया है कि डबिट के लिए है के लिए Ah कि आप थीव अ कि फॉर्टीव डबिट ट्री जी एलक tempted of पर दहुंदाई यूदे ओंपर ले रहे हैं कि एंट्रिप्रेस कर देंगे इसके बाद स्कामाउंट डाल देंगे इस कितना था कि आपिस एक्सेंसिस का फंटिप है वो सुर्णी में रुप में रहा हुँ कि दुवाय से करते हैं से इंट्रिप्रेस्ट करते हैं देखो paid office expenses हाँ पर हमें लेना office expenses को भी office expenses रहा है तो यहाँ पर लेंगे आप ऐस एक्सपैंसिंस ठीक है अब इसका अंटर कर देंगे अब इसका अमांट डाल देंगे ओपर टेक्ट हमाए required देगे right का मालब require entry है अब लीग देंगे paid office अब पोस्टिंग की अब आएगा हमारा क्रेइट लाइटम 50 तो यहाँ पर आप इस्टार भी प्रैस कर सकते हो नहीं एकाउंट नंबर में को आपको डाना पड़ेगा तो कैश का मारे कैशा लेजर कैश का दोला तो हम यहां पर करेंगे यहां पर स्टार प्रैस कर सकते हैं वह अप्लेटिकली वह अमांट के लिए एक अब हम इसको यहां से सेव करते हैं सेव कर देखें पहले हुआ था 1 0000 अब आगया 001 पाक पोस्टेजिन कंपी को इस तरह से हम एंट्री पोस्ट करेंगे इसके बाद नेश्ट एंट्री क्या है हमारी इस तरह से हम रेंट के एंट्री अब मैं आपड़ाइस 50 पर कर लेदा हूं को सुरी अभी 50 पर कि अभी 50 पर को अभी आपड़ा विटिए वर्फिए विब आफिस एवेंट्स करों और यहां पचाह सब्सक्राइब और उसके बाद हम एंटर करेंगे पेड़ रैंट यहां पर पेड़ रैंट पेड़ रैंट और उसका सेब्ल तो इसके हम सपी में जी और और डॉक्मेंट कोस्टिंग करते हैं तो आप भी करिये इन्हें अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे से कमेंट करके पूछ सकते हो तो मुझे आशाए पूछ लगे होगी और थैंक यू है है अगर आपने हमारी प्रिवेश वीडियो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पर जाके प्लेडिस्ट में जहां पर एसे फीको की प्लेडिस्ट एविलेबल है यहां से आप प्रिवेश वीडियो हमारी देख सकते हैं और अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं तो आज यह स्टाट करते हैं यह हमारे प्रिवेश क्लासस की सारे टॉपिक से हुमारा आज का टॉपिक है पार्किंग ऑ फोल्डिंग सबसे पहले होता क्या है एंट टोकुमेंट पार्किंग डॉकुमेंट मन्दब टैंप्रेरी स्टोर डॉकुमेंट अंटिल इटेंप्रूवड by authorized user in a real business scenario जो हम रियल टाइम में वर्क करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है हमें authorization होती है कुछ document post करने की तो उसमें क्या होता है कि जैसे suppose हमारी company है जिसमें junior accountant को कहा रखा है कि वो only document को पार्क कर सकता है पार्क मनलब कि वो temporary store हो जाएगा और जब तक पोस्ट नहीं होगा जब तक उसे कोई authorized another senior person उसे approved नहीं करेगा तो उसके लिए क्या होता है हमारा parking document और holding का मनलब होता है temporary store document due to incomplete information sometime हम कुछ काम कर रहे होते हैं कुछ document की हमारे पर प्रॉपर information नहीं होती या budget नहीं होता तो उस चक्कर में हमारा जो document पोस्ट नहीं हो पाता तो उसे हम क्या कर लेते हैं hold ठीक है तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं parking document समझ में आ गया होगा simple है कि document को park कर देना जब तक उसे approved ना करे authorized person तो इसे करते कैसे है ऐसे पी में आते हूं कि जनल अकाउंटिंग हम पढ़ रहे हैं तो हमारे पर सारी transition की authorization है अगर रियल भी निस में आप काम करते हैं तो आपको उनी transition की authorization होती है जो जिस पर आप काम करते हैं तो अगर हम parking document लेगे हैं तो parking document की जो होता है वो FB 50 पर हम पार्क करते हैं तो मैंने FB 50 उपन किया यहां मेरा company code आ रहा है मैं एक entry पोस्ट कर रहा हूं कि किस चीज कौन सी entry office rent की है ठीक है क्रेट में कर देते हैं हम क्रेट कर दिया है अब हम यहां पर क्लिक करता हूं तो यहां पर क्या लिखा अब हमारा प्रॉपर डॉक्मेंट नंबर जन्रेट रहा है तो यह हमारा डॉक्मेंट पार्क हो चुका है एक और डॉक्मेंट हम पार्क करते हैं कि यह हम 5000 रुपय कर रहे पहले हमने द्श्यार कर किया था हमारे दोनों पार्क हो गए पार्क होने के बाद क्या होता है कि जो हम रियल बीनिस में क्या होता है कि आप्टमेंटिकली ना जो जिस जो पर्सन उत्राइस करता है उसके पास पॉप आ जाता है कि यह डॉक्मेंट पार्क हुए है यहां पर साइड में पॉप आता है यह एप एप कंसर्टेंट करते हैं तो वहाँ पर एक पॉपप आ जाएगा तो उससे जो भी हमारा अथराइस परसन होगा उससे पता जल जाएगा कि यह डॉकुमेंट पार्क हुए हैं मुझे इन्हें पोस्ट करना है वो वैसे भी चेक कर सकते हैं तो हम अब देखते हैं कौ यहां पर देखे जीरो वन टू और मैंने दो डॉकुमेंट और पोस्ट के थे तीन और चार बट वह यहां शोनी हो रहा है उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर हमारे डॉकुमेंट दिखते हैं जो हमारे प्रॉपर पोस्ट हुए हैं और अगर हमें देखने हैं और कि यहां पर कुछ है पार्ट लोकोंट यहां से देख सकते दॉकुम से हमें पोस्ट किए अब हमें नहीं पता कोन सी दॉक पॉस्ट के तो मैं यहां से डॉकुन नंबर ड़ा हुघा हूँ यहां पर डॉकुमेंट लिश्ट भॉकीरे दो क्ली क्याए थे 3 & 4 अब वो open हो गए अगर हमें लगता है जो person है जो इसे authorized है तो उसे कुछ लगता है इसे change करना है या ठीक है document तो क्या करेगा यहाँ पर इसे यहाँ से तो पार्क होगा यहाँ पर क्या होगा save as a यहाँ पर हमें tag टालना पड़ेगा family point document वाच चेंज यहाँ पर से क्या होगा भी है ठीक है मैं आपको इसके line item में दिखाता हूँ एक बार इससे पहले एक चीज़ और दिखानी है आपको सबसे पहले हम क्या करते हैं कर्णाब्या कर देगों कि पर अपनी जो हमारा जील है वो डाल देते हैं हाल वह से हमारा रेंट एक्सपेंस है आइस अगर नॉर्मल यहाँ पर इसका जी यल्च चेक करता अब देखिए 10,000 और 5,000 के दो डॉकुमेंट आ रहे हैं जो हमारे पार्ग डावी ठीक है अब हमें इसको क्या करना है पोस्ट करने जो पोस्ट करने के लिए जाएंगे पार्ग डॉकुमेंट पोस्ट यहाँ पर साएंगे देखिए हमारे दो डॉकुमेंट आ गए एक तो मैंने कंप्लीट किया था और एक पार्ग कर रखा है तो जो भी डॉकुमेंट आप यहाँ से खोलेंगे किया होगा यह डॉकुमेंट हमारा पोस्ट हो चुका है अब हम FBL 3N में चाहँ करते हैं अब मैं चलाते हैं इसको नॉर्म में देखो दो तो यह हमारे पोस्ट हो चुका है और एक हमारा भी भी पार्क में तो उसको प्लेंगे इसको ट्रीक आप कर देंगे तो यह रॉंग है गलती से न पोस्ट कर दिया है तो हम यहां से इसको डिलीट भी कर सकते हैं डिलीट पार्क डॉकुमेंट यहां से क्या जाएगा यहस कर देंगे पार्क कुछ नहीं है दोकुमेंट हमारे पोस्टों के एक हमने इस तरह से हम करते हैं पार्किंग अब बोल्ड में क्या करते हैं हम कोई एंटरी पास कर रहें सब्सक्राइब कर दो याराप अधिस एक्सपेंस की अधिक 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 ग्रीज और यह वह यह रहां रुब है मैं एक और आथजार रुपे का मैंने एक डॉकुमेंट उस्ट करें दिया यहां पर एंटर अब यहां पर टान पड़ेगा पेड़ ओफिस एक्सपेंसेज अब हम इसको क्या कर देंगे यहां पर देख एक बटन आ रहा होल्ड जब भी करते हैं तो हमें मैनुली एक टैंप्रेवी नंबर डालना पड़ता है तो मैंने यहां पर डाले होल्ड हमारा ओल्ड हो गया अगर आपको लगता है बजट बढ़ गया या कुछ तो हम यहां से इसको ठीक करके इसे पोस्ट कर सकते हैं और इसे डिलीट भी कर सकते हैं अगर मैं डिलीट करना है तो सिंपल जाकर अभी तो मैं इसे एंटर कर दिया ठीक है तो अब वह में इसे कर करेंगे एक आपको कि हमारे डॉक्मेंट पोस्ट हो गया अब अब कर दो अब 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 हम जाएंगे डिलीट करने के लिए होड़ डॉक्मेंट को अब भी 11 पर यहां पर आजेगा यूजर जिसने इसे एंटर किया है यहां पर आरा देखिए होड़ डॉक्मेंट करिए अब अब देखिए कोई नहीं आ रहा तो इस तरह से यूजर करते हैं पार्किंग होड़ पार्किंग तो मुश्ली यूजर होता है बट होड़ जो कमेंट में कमी यूजर होता है ना के ब्रावर तो मुझे आज आज आपको वीडियो अच्छी लगई होगी अगर आपको वह डाउट है तो आप कमेंट करके पोस्ट सकते हो एंड थैंक यू हालो फ्रेंड्स वेल्कम तुमाइं यूटूब चैनल मेरा नाम है इंगाउश्यो तरवाल और यहां पढ़ते हैं एक से टैलियन एसे पी अपाई स्यू मॉडूल आज हम आज हमारी एसे पी की टैंथ क्लास है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं रेक्रिंग एंट्रीज तो जो से पी की प्रिवेस क्लास हैं अगर वह आपने नहीं नहीं तो हमारे चैनल में एक ऐसे फीको नाम की प्लेलिस्ट है वहां जाके आप चैक कर सकते हैं यह सारे टॉपिक जो मैं पढ़ा चुगा हूं और आए हमारा दस्वी क्लास का टॉपिक है रेक्रिंग इस से पहले हम स् फर्स्ट अपॉल ये से पी में आगे हूं प्रस्ट अब रेक्रिंग एंट्रीज उत्य थीक हैं तो अगर हम सिंपल बें में बात करें तो रेक्रिंग एंट्रीज इस जो हम रेगुलर बेसिस पर करते हैं बैुलर बेसिज जिनके रिक्वार्टमेंट अंगह मनतली दो महीन करना ही है तो हम क्या करते हैं उसको रैकरिंग बनाके सेव करके रख लेते हैं और एवरी मन्थ हम उसको क्या कर देंगे रन कर देंगे अब इसे बनाते कैसे इसको बाद में और इसको पोस्ट भी करेंगे तो बनाने के लिए हम कहेंगे अगर्पर देखेंगे रख करेंगे प्लिक कर देंगे यहा से हमाई र के इंट्री कार से पहले एपको क्या करता हूं हम एक शुच बसकू नए तरीके से बताता हूं हम फ्सक्र siis डबल जीरो में एक जील करते हैं अब बीर पील में लाइक हम इसको पॉपी कर लेते हैं लिए जीरो बन है मैं बस नया जील बना रहा हूं यह मैं पढ़ा चुका हूं पहले हमने एक एग्जामपल ले लिया हुआ है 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 हुआ है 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 एक टार्ट चार्ज का हमने क्या बना है लेजर जील क्रेट कर लिए उसे सेव कर लिए हमारा जील सेव हो गया अब यह बिलकुल नया जील है अब इसमें मैं आपको दिखाओं तो कोई एंट्री पास नहीं है हुआ है अगर हम चेक करें डॉकुमेंट में अगर हम इसका बैलेंस यह करते हैं तो आपको दिखाओं तो इसमें अभी कोई भी एंट्री नहीं है अब हम हमारा क्या है फिक्स चार्ज देते हैं हम एवरी मन्थ हमें फिक्स चार्ज पे करना होता है यह हमारा फिक्स है तो हम इसकी एक रेकरिंग एंट्री तैयार कर लेते हैं तो रेकरिंग एंट्री के लिए आपको पात बता चुका हूं जी यल में बना चुका हूं इसका पर आना है आपको अब करने को पूरे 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 फाइनेशल अब यहां पर दे दिया है कि पूरे पाइनेशल एक चलेगा अब यहां पर हम चलाना है एवरी मन्त की दस तारीख को अब यहां पूछे डॉकुमेंट टाइप इसका क्या होगा हमारा ऐसे डॉकुमेंट हमारा जील के लिए होता है जनल लेजर के लिए मैं आपको रिखा भी देटा हूं अब यहां पर पूछ रहा है तो डैबिट क्या होगा तो डैबिट हमारा 40 होता है पोस्टिंग की डैबिट क्या होगा हमारा कि फिक्स चार्जेश का जील कौन सा होता हमारा यहां प्रिक्स चार्जेश हमने डैबिट कर दिया अब एंटर कर देंगे अब यह पुछा है कितने का अपर हमने कितना रखा है 5000 रुपर 5000 रुपर हमारा जाता है कि इस चीज का इसकी चार्जेश का प्रिक्स चार्जेश अब फिर से एंटर करें अब क्रेइट के लिए नेक्स लाइन एटम 50 अब इसको सिमिलेट करके देख लेते हैं यहां से देखें एंटर कर देखें अब इसको क्या कर देते हैं यह देखें यह दोकुमेंट नमबर आ गया है यह दोकुमेंट आपको द्यान रखना है तो यह आया वन चीक है 91001 वाज इस्टेवर्ट कंपनी कोड बीयार पील ठीक है अब हम बैक आ जाते हैं यह हमारा रेक्रिंग एंट्री तैयार हो चुकिए अब हम इसे देखना है त यह दोकुमेंट दिखा रहा है एक मैंने पहले से कर रखा है और यह कि हमने अभी भी बनाया है अब हमें इसको करना है पोस्ट करना है पोस्ट करने के यहां पर देखें अब हमारे बेच आगई है अब हमें इस रेक्रिंग डा तो हम कोच्टा कर रहे हैं रेंट का तो हैं डॉक्स नमबर डाल देगे तो डॉक्स चार्जिस का अभी अभी पूछ रहा है सेटल्मेंट पीरिड तो सेटल्मेंट पीरिड हमने फ़र्स्ट अप्राइब अभी पूछ रहा है बैच इंपूट सेशन का कुछ भी नाम रख सकते हो सुपोर्ज हमने देख दिया टैस्ट वा ठीक है अब हमें इसको क्या करते हैं एक्जीट करते देखें नीचे आप देखने टास्क पार पर सेशन टैस्ट वन वास क्रेटिट यह हमारा क्रेट हो चुक सर्विसिस में बैच इंपूट एंड शैसन यहां पर हम क्लिक करते ही जो भी हमने पहला बनाया होगा सबसे फर्ट नमबर पर देखें आ रहा है टैस्ट वन तो हम इसको क्लिक करेंगे और यहां से क्या करतेंगे इसे प्रॉसर्स करके पूछेगा फोर्ग्राउंड में चल अब आपको कुछ चेंज करना चेंज कर सकते हैं और बैग्राउंड को चलाएंगे तो आटमेंटिकली पोस्ट कर देगा तो प्रॉसर्स कर देते हैं बैग्राउंड बेर देखें अब देखते हैं हमारी एंट्री होई है नहीं हुई है यह देखिए एंट्री आ पांच जार रूपए हमारी पोस्ट कर दी देखिए पांच जार रूपए दस अप्राइल को डॉक्मेंट डेट को चलाए तो जब सब्सक्राइल को अब एक और करते हैं जबार से चलाते हैं अब किस दिन होना चीए दस भई को इसको लिया इस टू ले लिया ठीक है इसे एक्जिटूट करेंगे आपको दुबार दुबार एक्रिक इंट्री नहीं बना नहीं एक बार बनाकर उसे साइट कर दिया है अब इस वार में चला रहा हूँ पहरे मेरे बैक्राउंड से लाया तो फूर्गाउंड पर जैसे इन क्लिक करेंगे तो एंट्री देखे आपको सामने आते हैं अब एंट्र करते हैं आप कुछ चेंज करना है तो आप यहां से कर सकते हैं यह बीनिस एरिया पूच्छा आए कर देखते हैं अब हम पर देखते हैं रिपोर्ट देखते हैं अपना यह दोना एंट्री आ गई पास्ट यह बैग्राउंड पर करीती है हमने आप इस तरह से हम रेकरिंग एंट्री को बनाते हैं और पोर्श्ट करते हैं याद रखना रेकरिंग एंट्री जाब बनाते हैं तो वन करते हैं मुझे आशा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो एंड प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मेरा नाम है हिमानशोगरवाल और यहां पढ़ते हैं एक साटैलियान सपी अफाई सियो मोडूल आज हमारी सेपी की 11 खलास है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं डॉकुमेंट रिवर्सल यह अमारे कुछ प्रिवेस टॉपिक्स हैं आपने हमारी वीडियो नहीं देखे तो हमारे चैनल पर जाके आप यह सारी वीडियो प्लेडिस्ट में जाके चैनल की प्लेडिस्ट में जाईए और यहां पर हमारा document reversal तो first document reversal होता क्या है जैसा कि नाम से ही समझ में रहा है document reversal कि किसी भी particular document को reverse करना उसे क्या कहते हैं document reversal अब SAP में अगर आपने कोई document pass कर दिया है तो उसे हम delete नहीं कर सकते हमें उसे reverse ही करना पड़ता है अब reverse हम क्यों करते हैं रिवर्स करने के लिए many reasons हो सकते हैं आपके पास budget नहीं है या आपने कोई document जब post किया है तो उसमें आपने बिल नंबर गलत कर दिया है गलत amount से post हो गया है तो कुछ भी रिजन हो सकता है reverse करने के लिए तो उसके लिए हम यूज करते हैं document reversal चिक है financial accounting ठीक है document में जाना है आपको document में यहां पर option है reverse document में reverse यहां पर आ रहा है FB08 individual reversal and F.80 mass reversal ठीक है अब हम दो तरह से reverse करते हैं individual इंड्युजड में क्या होता है कि आप किसी भी एक particular document को reverse कर सकते हो और mass reversal में क्या होता है कि आ मल्टिपल document को एक साथ reverse कर सकते हो ठीक है तो हम पहले individual reversal देखते हैं तो individual reversal में आते हैं इंडियो डिवर्सल में अब यहां पर पूछँ रहे document number कि document को आपको reverse करना है तो पहले हम document के lift देखते हैं हमारे को कौन सा document reverse करना है इसा एंटर करते हैं पहले document के lift चेक कर लेते हैं हुआ मैं यह हमारे कुछ डॉकुमेंट है चो Cić identify प्रिवेस क्लासेज में तो यह हमारे स्यरीभा दाकुवेंट है हमें सींच ये वाले biology करना है है वंड लास्ट में ठीवाला ठीक है ठीक है ठीग हमें इस का होगा गयी हो गई यह document में हमेशे reverse करना है तो हमने यह आ गया document नमबर अब उसके बाद आता है company code किस company code का है fiscal year यह डालना जरूरी है तब ही document list हमारी जनरेट होगी ठीक है उसके बाद आता है reversal region यह बहुत important है reversal और इस पर हम click करते है रिवर्सल लीजन multiple type के reversal region होते हैं आप अपने भी रिवर्सल लीजन बना सकते हो ठीक है reversal in current period, reversal in cross period, reversal in current period, actual reversal तो इसको बनाते कैसे है इसके लिए हम कहाएंगे sap यह देखिए sap की skin पर है यहाँ पर जाएंगे spro में spro में sap reference IMG financial accounting new general accounting general accounting and business transaction and यहाँ पर आ रहा है adjustment posting reversal and define region for reversal यह सारे reversal लीजन है आपको अपना बनाना बना सकते हो बट पोस्टली कंपनी में यही सारे यूज होते हैं ठीक है तो reversal in current period सबसे ज़्यादा जो यूज होते हो पहला और दूसरा यूज होता है ठीक है reversal in current period and reversal in close period यहाँ पर देखिए option alternate document posting and negative posting अब इनको कैसे करते हैं तो हम अपनी वही screen पाते हैं तो document reversal मैंने यहाँ पर क्या लिया है 01 01 में क्या है reversal in current period current period मींस अब यह document मैंने कब पोस्ट किया था पहले हम चेक कर लें डिस्प्ले बिफोर reversal कि इस document को हमें चेक करना है यह document हमने पोस्ट किया था document डेट 2011-2019-2011-2019 ठीक है तो अगर मैं पहले region से इसे reverse करता हूं तो यह क्या होगा reversal in current period यह current period उसी particular date में reverse हो जाएगी है देखिए अब मैं जैसी save करूँ है document क्या होगा reverse हो जाएगा अभी अभी entry क्या है पहले चेक कर लें entry क्या हो रही है rent expense account debit to cash account देखिए 40 debit होती है और 50 क्या होती है credit तो इसका हमाले rent expense हमारा debit or cash हमारा credit है जब हम reverse करेंगे तो entry क्या होगी उल्टी हो जाएगी cash account debit to rent expense तो देखो हम करते हैं इसको कि क्योंट अब मैं इससे save करता हूं हमारा document reverse हो रहा है देखें document नंबर क्या आगया 10 वन से ले वन का 10 आगया वाच posted in company code BRPL तो इसका मले भी document पोस्ट हो गया आप सको चेक करते हैं डिस्प्ले करते हैं डिस्प्ले यह देखें क्या हो गया rent क्या हो गई credit हो गई 50 हो गई और cash क्या हो गया 40 हो गया है तो यह हमारी reverse entry तो cash account debit हो गया हमारा rent हमारी क्या हो गई और यह देख रहे हो document posting date क्या ही है 2011 2019 तो 01 से अगर हम post करते हैं तो same date पे वह क्या होता है रिवर्स करता है ठीक है जो डेट हमने उसमें दी है तो अब मैं आपको डॉकुमेंट लिफ्ट एक बाद फिर से दिखा देता हूं इसे एंटर कर देंगे यह देखिए अब यहां पर देखो क्या है डॉकुमेंट टाइप क्या है एबी और यहां क्या है एसे एबी एसे का जो रिवर्सल होता है डॉकुमेंट वह क्या होता है एबी जब मैंने आपको डॉकुमेंट टाइप जब पढ़ा है था वहाँ पर ऐसे की में क्या होता है ऐसे जो डॉकुमेंट होता है उसका जब रिवर्स करेंगे तो डॉकुमेंट टाइप हमारा एबी जन्रेट होगा ठीक है तो यह क्या हुआ हमने थार्ड डॉकुमेंट को जन्रेट करके जो बनाया वो का बनी है टैंथ ठीक है अब हम क्या करते हैं एक दूसरे डॉकुमेंट को रिवर्स करते हैं तो मैंने ले रहा हूँ यह वन फर्स्ट डॉकुमेंट रिवर्स कर ठीक है अग इसका रिवर्स इसको पहले चेक कर लेते हैं एंट्री क्या है है हमारी ऑफिस एक्पेंस एकउंट डैबिट टू कैश ठीक है तो इसका रिवर्स क्या होगा यह पोस्ट कभ सम धाइर एंक मिप्विस हॉई है एक डीहीं ऑकुमेंट कर यह पोस्टिंग डेट का अश की दो अक्टूबर में तो इसका रिवर्स हुआ हमारा ओफिस हम चाहते हैं यह यह एक्टूबर ने पोष्ट हुई है जो हम रिवर्स कर रहे हैं वह क्या है नॉबर में चाहते हैं यह हमारी जो पोष्ट होनी चाहिए किनल था हुआ तो हम इसे reverse करते हैं तो देखे क्या रहा है यह देखे क्या दे रहा है reversal region 01 only permit posting date 2 October 2019 तो यह क्या करता है यह only उसी particular date को ही reverse करेगा reversal region ठीक है अब इस अब हमें इस particular पोस्टिंग को इसको निफर्श पर करना है अधि से को डुटक करना तो हमें क्या ले ना पड़ेगो रिवर्श लीजन रोखें इस यहां अपर 65 फीक्टिक कर रखा यह अभ़ यह वह ओड़िएड कर लेगा जोस पर बनार इसको समय है अब नई से सेड़ करते है तो देखे हो गया 11 डॉकुमेंट पोस्ट हो गया हमारा अब हम चेक करते हैं कि 11 डॉकुमेंट आगया इसको हम चेक करते हैं कि क्या हो गया देखिए और और पॉस्ट कभ गया अक्तुवर को और यहां पोस्टिंग डेट क्या हो गई हमारी हो 30 number क्योंकि मैंने 30 number को reverse किया है तो इतना समझ में आगया होगा आपको दोनो 01 और 02 उसके बात बात करते हैं mass reversal mass reversal में क्या होता है कि आप अगर एक साथ multiple document को reverse करना चाहते हो तो उसके लिए हम use करते हैं mass reversal mass reversal के लिए बस हमें करना क्या होता है पहले हम अपने document देख लेते हैं FD03 में अब अब आपर document list क्या क्या है अब अगर मैं एक साथ multiple document reverse करना चाहता हूँ ठीक है जैसे 2012 अब जैसे ये वाले reverse करना है 6th, 7th, 8th और 9th ठीक है 6th, 7th, 8th and 9th मुझे ये reverse करना है 6 से लेकर 9 तक मुझे reverse करना है ठीक है तो हम mass reversal में आएंगे document number क्या company code क्या गया BRPL ठीक है 6 से लेकर कहां तक थे 6 से लेकर reverse करना है हमे 9th document ठीक है तो 6 से लेकर 9 तक हमें reverse करना है तो यहाँ पर क्या कर देंगे 9th, ठीक है test run, पहले test run क्लिक करते हैं और reversal region हम क्या करते हैं 0, 1, ठीक है तो test run चलाते हैं पहले हम क्या दिरा आए सारे हमारे post हो सकते हैं ठीक है और अगर हम इसमें एक काम और करते हैं 3 से ले ले दे 3 मैंने पहले reverse किया हुआ है अब देखना अब यहाँ पर क्या आ रहा है देखो 3 document वाग already reverse तो यह reverse नहीं हो सकता यह सारे reverse हो सकते हैं जो हमारे उपर आ रहे हैं यह सारे हमारे reverse हो सकते हैं जैसी मैं इसमें save पे reverse document पर क्लिक करूँ है सारे reverse document तो हो जाएंगे तो इस तरह से हम क्या करते हैं document reversal करते हैं मुझे आशा आपको समझ में आयोगा वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप like करिए and subscribe करना हमारे चैनल को न भोलिए और bell icon को भी क्लिक कर दीजिए and thanks for watching Hello friends, welcome to my YouTube channel मेरा नाम है वांशोगरवाल और यहां पढ़ते हैं Excel, Tally and SAP FICO Module आज हम पढ़ने वाले हैं SAP यह SAP की बारवी क्लास है जिसमें हम start कर रहे हैं accounts payable part general accounting हम finish कर चुके हैं इस कौर्स में पूरा जो पढ़ने वाले हैं general accounting, accounts payable, accounts receivable and assets accounting and much more तो आज से जो हम start कर रहे हैं वो कर रहे हैं accounts payable तो accounts payable वेटीज होता क्या है accounts payable यह most important topic है अगर आप किसी particular SAP के बाद job के ले जाएंगे तो जो mostly job होती है accounts payable में होती है सबसे यादर job जो available है accounts payable यह accounts receivable में ही आती है तो होता क्या accounts payable first of all accounts payable is an important application of SAP FICO module that helps you record all and manage accounting data of all the vendors in SAP sundry creditors are called accounts payable and sundry debtor are called accounts receivable तो simple हम समझें तो accounts payable का मल्दब क्या हो गया accounts payable में हम जितना भी data होता है वेंडर का जो भी data होता है वो हम record करते है accounts payable में vendor कौन है sundry creator sundry creator से लेटर जितना भी data होगा जितना भी हम contract देंगे या हम माल खरी देंगे वो सारा जो आएगा वो आएगा accounts payable part ठीक है और जो sundry data से लेटर होगा वो आएगा accounts receivable में जो हम आगे पढ़ेंगे बाद में अभी हमने start कि accounts payable accounts payable accounting is also called sub-laser accounting as the business transactions are carried out individually in the vendor account ये एक sub-laser accounting होती है अब जैसे हम इसको practical करेंगे इसको धीरे-धीर आपको सुझ में आती रहेगी होता गया है इनना normal accounting अगर हम मैं normal बोलू जैसे हम tally में या कोई भी software में जो purchase की normal entry हम करते हो वो क्या करते हो purchase account debit to party account और ये जो party का जो laser बनाते हैं हम under center creator बना देते हैं तो हमारी accounting सही चलती रहती है sap में भी sap में जो entry होती है वो इस तरह से होती है inventory raw metal account debit ये general laser होता है और two party ये क्या होता है हमारा sub laser होता है अब जो main जो है वो यही है यही laser से होता है ये एक sub laser होता है जिसका जो हम metal जो खरीदेंगे वो इस तरह से लेंगे लेकिन जो इसकी value होगी वो automatically इसमें जाएगी हमारी sundry creator account हो जिसे हम reconciliation account बोलते हैं reconciliation account basically sundry creator account ही होता है जो हम entry pass करते हैं वो automatically हमारी sundry creator account में update होती होती है तो अभी ये आपको मुझा जितना समझ में आया है जैसे जैसे हम practical करेंगे ये आपको पूरा proper clear हो जाएगा तो accounts payable work कैसे करता है वो मैं आपको बतायाता हूँ example से समझते हैं ठीक है accounts payable ये हमारी procurement cycle है अब इसमें क्या होता है मैं भी जिस company वो पर करता हूँ I handle accounts payable part जितना भी accounts payable department हो मैं handle करता हूँ तो उसमें होता क्या है इसे हम दिल्कुल एक example से लेते हैं live example लेते हैं जैसे suppose मैं एक company में job करता हूँ मेरी company में क्या है हारी company power distribution company है वो क्या करती है power distribution जैसे आपके बिजली आती है तो बिजली supply करती है हमारी company अब उसके लिए हमें बहुत सारी चीजों की requirement होती है like transformers हो गए, wires हो गई UPS हो गई, computers हो गई तो multiple चीज की contract भी हम देते हैं तो वो सारा जो हम metal खरीते हैं वो सारा हमारा वो अलग-अलग vendor से लेते हैं contract करते हैं अलग-अलग vendor से तो वो कैसे तरह सो होता है जैसे suppose मैं एक user हूँ, हमारे store भी है multiple location पर stores है हमारे अब उन्हें stores पर मैं हूँ अब मैंने चेक किया कि हमारे हाँ एक reorder level है, जैसे suppose 10 transformer या 50 transformer हमारे है हमारे stock में अगर उससे नीचे जाएंगे तो हम क्या करते हैं order place करते हैं, अब वो कैसे होगा जैसे suppose मैं हूँ, मैंने चेक किया हमारे जो transformer है, वो कम हो गए है, 50 से suppose तो मुझे order देना है तो मैं सबसे पहले एक दूँगा purchase requisition ठीक है, तो यहाँ पर first step क्या है, purchase requisition मैंने दे दी ठीक है अब company में क्या है, हमारी company में अलगले departments है, एक है cnm department, contact material department जो इन चीजों को purchase करता है contact देता है, ठीक है तो मैंने क्या करा, मैं स्टोर में हूँ मैंने यह requisition अपने purchase department में दे दी है अब वो source ढूंडेंगे, किस तरह से आपको यह metric purchase करना है तो उसमें अलग-अलग हमारा procedure होता है, जिसमें हम tenders करते है ठीक है, अगर आपकी ज्यादा value की item है तो हम उनका tender करते है newspaper में डालते है, अपनी site पर upload करते है उसके बाद tender open होते है vendor tender में participate करता है उसके बाद tender open होते है उसके बाद क्या होता है, vendor selection होता है ठीक है, अब vendor हमारा क्या हो गया, select हो select होने के बाद हम उसको क्या करते हैं पर्षेज ऑडर इशिडियर कर देने सब करते हैं सुपोर्ज मैंने उसको 100 कॉंटटी की का एक इसब कर दो इसके वें परैला पर्फेशन आगया पूरा पर्दिश इंगिजिशन फिर सोर्स हमने करा किस तरह से सोर्स करा फिर vendor कैसे select हुआ, जैसे हमने चेक किया, उसमें से हमें एक vendor अच्छा लगा, उसके rate weight ठीक है, तो हमने vendor select हो गया हमारा, उसके बाद हमने उसको PO issue कर दिया, चाथे नमबर पर हमने उसको PO दे दिया है, अग PO देने के बाद हमारे काम होता है, जब वो supply कर रहा होता है, तो हमा clearing certificate, उसके बाद metal अगर ठीक है, तो हमारे store में आ जाता है, store में आने के बाद, PO monitoring होता है, उसके बाद क्या होता है, हमारे store में metal आ गया, goods receipt हो गया हमारा, अब जितने भी lot में आएगा, वो हमारा goods GRN बनती है, GRN बनने के बाद, उसमें क्या होता है, invoice verify होता है, फिर हमारा invoice आता है, finance department में, हम उसको PO से check होता है, उसके बाद हम उसको क्या करते है, payment करते है, तो यह होती है, पूरी procurement cycle, यह होता है, accounts payable का पूरा काम, इस तरह से accounts payable, live, अगर आप किसी company में job करोगे, तो इस तरह से काम work करता है, तो यह आपको easily sound में आया होगा, बहुत ही simple है, अब accounts payable, आज में हम थोड़ा सही practical करेंगे, तो practical में आज क्या करेंगे हम, accounts payable में सबसे बहले हम vendor group बना के दिखाता हूँ, तो इसके लिए हम first screen पर यहाँ पर जाएंगे, SPRO, SAP reference IMG, यहाँ पर आएंगे, financial accounting new, यहाँ पर आदा, accounts receival and accounts payable, इसको उपन किस कर देंगे, यहाँ पर आए, customer account and vendor, तो हम account payable बट रहे हैं, vendor में आएंगे, vendor में master data, ठीक है, master data में आएगा, preparation for creating vendor master data, इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आ रहा है, first option, define account group with screen layout vendor, ठीक है, तो हम इसको क्लिक कर देंगे, यहाँ पर बहुत सारे account group बने हुए है, अब group हम क्यों बनाते है अब group आप इसलिए बना सकते हो, like आपके company में अलग-अलग vendor categorize है, like supply के vendor अलग है, services के अलग है, या आपके domestic vendor है, foreign के अलग है, तो आप उस तरह से अलग-अलग categories बना सकते हो, ठीक है, तो यहाँ पर new entries पाएंगे, आपको यहाँ पर क्या करना है, account group का name देना है, ठीक है, तो हमने डाला BR, हमारी company का नाम BRPL है, तो हमने डाला BR, WN, BR vendor, ठीक है, तो मैं simple बना रहा हूँ, vendor for BRPL, ठीक है, यह बना दिया, उसके बाद field status है, field status में आपको, किस field को, यह मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ, यहाँ, surprise, require, field, status की मेरी एक class है, वो आप देख सकते हैं, अगर आपने नहीं देखिये तो, तो surprise करने, require करने, जिसको भी मैं click करूँगा, require पर तो entry require हो जाएगी, जब भी हम entry post करेंगे, तो वो entry हमारी, हमें require में, हमें fill करनी पड़े, यह optional दे दिया, तो आप without file, कुछ fill क यह भी आप उसे accept कर सकते हैं, यह लग लग, वो है हमारा, communication का है, तो जो भी आपको field require करनी है, वो आप कर सकते हैं, ठीक है, company call level पर, यहाँ पर आता है, account management में, एक यह option है, इसका आपको देहान रखना है, reconciliation account, इस option को आपको require, अब यह क्यों require करना है, यह हम आगे class में जब हम पढ़ेंगे, तब मैं आपको बताऊँगा, reconciliation account, basically centric creator account होता है, क्योंकि जितना भी हमारा vendor से हम purchase करेंगे, जो भी vendor account का पैसा होगा, वो सारा किसम जाएका, reconciliation account में, because जब हम balance sheet बनाएंगे, तो total reconciliation account का balance ही हम check करेंगे, ठीक है तो इसको हमें require करना होता है, तो इसको होने के बाद हम इसको क्या कर देंगे, save, तो हमारा ये save हो, ठीक है, data हमारा save हो गया, अब यहाँ पर आएगा एक, create number range for vendor account, ठीक है, यहाँ पर हमने गुरू बना लिया, उसके बाद number range बनाएंगे, number range भी मैं पढ़ा चुका हूँ, number range हम क्यों बनाते हैं, तो इंटर्वेट पहेंगे, मैं number range create करनी है, यह पहले से बनी होई है, कुछ number range, अगर आपको अपनी बनानी है, तो बना सकते हैं, लेकिन इसको override करना पड़े, कैसे करेंगे वो, ठीक है, हम बनाते हैं, कुछ number range हम देख लेते हैं, जो number range हम वाली नहीं create कर सकते हैं, हम बनाते हैं, हम बनाई BR, तो यहाँ पर मैंने क्या करा है, बनाते है, BR को range देदी 9,00,000,000,000 की कोई range नहीं है, यह ज्याद ही है, तो 9,00,000 से मैंने यहाँ पर range दिया है, 9,999 नहीं है, तो यह range हमने BR को issue कर दिया, अब इसको save करते हैं, इसमें देखते हैं, save हो रहा है, save हो गया, अब BR को range मिल गई, अब जो हम पहला vendor बनाएंगे तो इसको आएगा हमने vendor बनाया था, group जो बनाया था, BR, WN, अब इसको हम यहाँ पर assign कर देंगे, हमारा जो number range है, वो इस group का BR है, तो जब भी हम इस group में vendor बनाएंगे, BR से, तो वो उस वाली range से work करेगा, ठीक है, इसको save हो गया, तो आज के लिए इतना ही, आज हमने सीखा, accounts payable क्या होता है, उसका procurement cycle सीखी, उसके बाद vendor group कैसे बनाते है, vendor group क्या होता है, and हमने सीखा number range, ठीक है, तो मुझे आशा कोई वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको वोई डावट है, तो comment कटके पूश सकते हो, और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है, तो आप प्लिस सब्सक्राब सब्सक्राइब मेरे चैनल, लाइक जरूर करिएगा, थैक्यू, एक प्लेइलिस्ट है, उसमें जाकर आप चेक कर सकते हैं, तो आईए स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट करने से पहले, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस तरह की अच्छी वीडियो आपको हमारे चैनल पर के लिए तो आई चीछ करते हम तो सबसे पहले यह सारे टोपिक मैं कवर मेंद करा कुद कर आ तो वेंडर क्रेशन क्या होता है सेपी में हम वेंडर क्रेशन कैसे करते हैं तो वो आज हम करेंगे तो आए तो उसके लिए हम सेपी में आते हैं सब्सक्राइब है अब वेंडर क्रेशन हम वेंडर कैसे बनाएंगे तो वेंडर बनाने के लिए मैंने आप टी कोड लिखा हुआ है वेंडर क्रेशन का टी कोड होता है आपको पात के तुरू कैसे जाना है एकाउंटिंग में जाएंगे एंडर आपको पात के तुरू कैसे जाना है एकाउंटिंग में जाएंगे एंडर एकाउंट एकाउंटस पेबल एकाउंटस पेबल में मास्टर रिकॉर्ड में एकई 0 बना रहा है तो इसम अब क्लिक कर देंगे और शॉटकट मैंने आपको यहां लिखवाया है तो शॉटकट के तुरू आप वैसे बना सकते हैं तो नंबर होता है यह automatic generate होगा यह generate कैसे होगा जो मैं लास्ट की वीडियो में आपको नंबर रेंज पढ़ाया था वो उसके तरह होगा company code क्या हमारा company code है हमारा BRPL purchase organization यह MM का पार्ट है MM module का account group अब account group क्या था account group मैंने आपको लास्ट वीडियो में बढ़ाया था account group में हमने कैसे क्या बनाया था OB A3 में हमने account group बनाया OBD3 में तो अब मैं दिखाया था हूँ OBD3 में मैंने एक account group बनाया था तो देख लेते हैं कौन सा था हो वह था हमारा BRB देखिए बी आर्वें वेंटर फोर बी आर्पिल तो यह account group हमने अपना बनाया था अपने बी आर्पिल के लिए तो मैं यहां पर दे दूँँ है इसको यहां पर हम एंटर कर देंगे अब यहां पर आ जाएगी हमारे टाइटल क्या एगा टाइटल कंपनी है क्या है वह आप डालते हैं कंपनी कंपनी का नाम क्या है कंपनी का नाम मैंने डाला सुपोर्ज टाइट अपर है जो पोस्टल को डालाने डाल सकते हैं कंट्री कंट्री कहां पर है कंट्री जो भी होगी हमारी हमारी तो इंडिया में है तो इंडिया के लिए क्लिए क्या है आइन कि देख लेते हैं में एक बार कि अधिया के लिए आइन इंडिया टाइम रिजन का है रिजन बार कि अब रिजन जो है वह यहां पर राका जिरो वन पर देश का जीरो टू अरुना चल पर देश का तो ऐसी डेली का होगा ठर्टी तो यहां से ले लेंगे यहां पर आपको टैलीफोन नंबर कुछ डालना है तो डाल सकते हैं तो यहां पर आपको कुछ फिल नहीं करना है यहां आगे जो पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे उसके वाद आता है कि जो आपको पास होगी वह बेंडर आपको प्रोवाइट कराएगा हमने कुछ भी डाल दी एकाउंट बैंक अकाउंट कुछ भी डाल दिया मैंने एकाउंट होल्डर कौन है चीना इंड कंपनी है ठीक है अब बैंक अकाउंट नेम पूछ रहा है किस बैंक में है तो हमने का इसका एकाउंट है ठीक है रीजन कहां है 30 में ही है स्ट्रीट डैली में ही है सबोस में डाल दिया मैंने पिल हो गया उसके बाद एंटर कर देंगे नेक्स्ट स्कीन पर जाएंगे हम कंटक्ट परसन आप कि अगुवीर कि टैलीपन नंबर पूटा कि अगया है कि यहां पूछ रहा है रिकंसिलेशन एकाउंट अब यह जो रिकंसिलेशन एकाउंट है यह अभी हमने बनाया नहीं है यह हम आगे के चाक्टर में हमारा है क्रेट संडी क्रेटर एकाउंट तो रिकंसिलेशन एकाउंट हम बाद में डालेंगे यह मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है रिकंसिलेशन एकाउंट तो हम क्या करत इसके लिए हम क्या करेंगे हम जाएंगे एक नया session create करते हैं यह नया session हमारा Fs 00 हम एक reconciliation account create करते हैं तो हमारा current liability का group क्या था हम एक नया create करते हैं है करेंट लायबिल्टी का था हमारा है तू यह बनाते हैं तो है करेंट लायबिल्टी का मैंने का तो कि थिरी है कि यहां पर लेंगे लायबिल्टी लायबिल्टी में आता है बैलेंशीट का पार्ट है यहां पर आएगा का रिखा का कंट्री क्रेडिटर का कि इसे आप रिकंसिलेशन अगांट भी बोल सकते हैं और संट्री क्रेडर अगांट थीक है एंटर कर देंगे यह बैलेंशीट का पार्ट है कंट्रोल डाटा में आएगे यहां पर इसको यह रहन देंगे यहां पूचे रिकंसिलेशन टाइप तो यह क्या है कि हमारा वेंडर है ठीक है कि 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 शॉट के लिए हमने शॉट की डाली पोस्टिंग ठीक है कि यह आपको ध्यान रखना है आपर रेंटर अकाउंट कि आपकर फिल्ट स्टेटर जो आएगा वाएगा रिकंसिलेशन का तो रिकंसिलेशन का होता है अब इसका नंबर क्या है अब हम आते हैं अपने वेंडर में दुबारा से यहां पर हम क्लिक करेंगे तो देखिया गया अब इस रिकंसिलेशन अकाउंट से होगा क्या जब भी हम इस वेंडर में एंट्री करेंगे तो बैलेंशीट जब हम देखेंगे बैलेंशीट में क्योंकि वेंडर का नाम नहीं आता है वो आता है करेंटर चर्टर में हमारा इस अकांट से ऑटमेंट्र ही जैसे वेंडर में इन्ट्री करेंगे तो जब हम इस बैलेंशीट देखेंगे तो हमारे को इस में हमारा बैलेंश होता रहे história इसको उसको भी है कि निचे हो गया ंट सिभा ठीक है कि इसको और आण पूरा चैप्टर हो जाएगा यह मैं आगे पढ़ाऊंगा आपको पेमेंट जैसे हम एंट्री पोस्ट करेंगे अब कुछ नहीं करना बाकी सेफ कर देखिए नंबर अगया वेंडर नाइन जिरो फिरो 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 आपने लाश्ट क्लास में देखा होगा जब एक जब बंडर नंबर रेंज करेंड करेंट इन इंद इसकी इंडल में इंदेखाए तो ब्र चैको प्याइव देखिए वहाई एक सटी नाइन झिरो नाइन नहिए क्या दिया है वान उसके बाद यह चलता रहेगा ठीक है तो पहला नमबर हमारा यहां से जन्रेट हो गया है तो आप यहां से टालोगे तो यहां से बताएगा हमारा कंपनी कोड़ कि इसका यहां से जो चीज आपको चेंज करने हैं इस पर आपके कर सकते हो अधिस्पले होता है हमारा यहांसे जो डिस्प्ले करना है यहां से डिस्प्ले ही होगा बस चेंज नहीं कर सकते हैं तो इस तरह से हम SAP FICO में vendor create करते हैं ठीक है तो आज हमने क्या क्या सीखा vendor creation create कैसे करते हैं अभी बस यह topic है गया हमारे define tolerance group और vendor यह हम आगे क्लास में करेंगे तो हमारे क्या क्या हमने कर चुके है vendor creation वेंडर चेंज कैसे करते हैं डिस्पे कैसे करते हैं संडरी creator account बनाना हमने ठीक है reconciliation तो यह इतने टापिक हम cover कर चुके हैं तो मुझे आसे आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूश सकते हैं and please subscribe my channel thank you hello friends welcome to my youtube channel मेरा नाम है मांश्रो गरवाल और यहां पढ़ते हैं एक साथ टैली एन से पी आपकी प्ले लिस्ट मिल जाएगी आपको यहां जाकर आप सारी वीडियो देख सकते हैं तो आज की वीडियो क्लास में हम जो पढ़ेगे हमने लास्ट dwa क्लास से जो start किया था पार्ट अचांट्स व्यॉ다면 तो उसे ही हम आगए करेंगे तो इस αυτό एकांट्स प्ले हमारा एकांटस पेबल में में आज हम पढ़ेंगे vendor invoice entry in SAP and vendor payment manually वो कैसे करते हैं, SAP में तो आए ड़र किरते हैं, स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहें हैं और आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चानल तो आए श्टार्ट करते हैं तो SAP में एंट्री करनी हैं एंट्री के लिए मैंने आपको जब SAP की फार्स क्लास बताई थी तो एंट्री क्या होगी हमारी एंट्री होगी हमारी पर्चेज अकाउंट डैबिट टू वेंडर वेंडर क्रेशन मैंने आपको लाश्ट क्लास में पढ़ा चुका हूँ अब हमें एंट्री करनी है पर्चेज अकाउंट डैबिट टू अब एक अकाउंट बनाना पड़ेगा जिसका नाम होगा पर्चेज अकाउंट यह क्या होगा हमारा तो जील हम SAP में कैसे बनाते हैं, जील बनाने के लिए हम का जाएंगे, FS 00, Enter, ठीक है, तो हमें एक expense में हमें एक GL बनाना पड़ेगा किसका, purchase account का, तो यहां से हम क्या कर लेते हैं, इसे ही copy कर लेते हैं, new create अब create भी कर सकते हो, copy भी कर सकते हैं, यहां से copy हो जाता है, तो अगर पहले से आपका बना एक step कर दूसरा बनाना है, तो आप यहां से जाएट copy कर लीजिए, देखे, one बना हुआ है, तो हम क्या बना लेते हैं, आपकर, two date, लेकर आगया, यहां इसका नाम चेंज कर देंगे, नाम आजाएगा हमारा purchase account, ठीक है, purchase accounts, बागी सबको same रहेगा, इसको क्या कर देंगे हम, save, यह हमारा save हो गया, purchase account बन गया, क्या है, GL no.4002, अब हम भार आएंगे, उसके बाद अब हमें entry pass करनी है, एंट्री जो करने के लिए हमें कहा जाना पड़ेगा, पहले मैं आपको manual path बता जाता हूँ, financial accounting, accounting, financial accounting, accounts paper, document entry, जो हमारा T code होता है, वो होता है, FB60, ठीक है, GL के entry हमने किस में करी थी, FB50 पे और vendor invoice की करते है, FB60 पे, मैंने आपको T code यहाँ पर दे रखा है, FB60 vendor invoice के लिए, तो हम यहाँ पर आएंगे vendor invoice create करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आएगा, पहले आएगा vendor, vendor कौन है, तो vendor हम यहाँ से select कर लेंगे, पहले आपको ध्यान रखना है कि जो आप company code पर काम कर रहे हो, अपना company code यहाँ से आप change कर लें, जैसे मैं किस में कर रहा हूँ, BRPL में, तो मेरा company code क्या है, company code BRPL है, अगर आपको change करना है, आप यहाँ से change कर सकते हो, ठीक है, उसके आज आता है vendor, vendor हम यहाँ से select करेंगे, company code BRPL में, यहाँ से click कर लेंगे, कौन-कौन से vendor है, हमारा एकी vendor है, चीन एन company, इससे select कर लेंगे, आगया, एंटर कर देंगे, एंटर कर देंगे, पूछे होएगा, invoice date, हमने डाल दी, 1st January 2020, ठीक है, उसके आज पूछा, amount, amount हमने डाल दिया, 50,000 उसके टेक्स्ट क्या करा है, हमने, budget inventory, ठीक है, उसके बाद आता है हमारा GL, हम यहां से select कर देंगे, चार्टर अकांट BRPL में, तो हमारा पर्चेस अकांट कौन सा है, 4 002 ही यह वाला है, हम इसे click कर देंगे, ठीक है, हो गया, अब यहां पर आ रहा है, amount debited, तो वही same amount आएगा, तो आप यहां पर star put कर सकते हो, यहां manual भी type कर सकते हैं, एंटर कर देंगे, यहां पर पुछे का text क्या हमारा purchase inventory, ठीक है, तो यह entry हमारी हो चुकी है, अब इसको हम simulate करके देख लेते हैं, यह देखे, एंटर हो गए हमारी चीना एंड कंपनी, purchase account debit, 40 posting की होती है debit के लिए purchase के और 31 credit होती है vendor के लिए, तो देखे, purchase account debit to party, अब इसको अगर हम, देखिए हाँ से हमारा सब आ गया यहां पर देखिए, क्या क्या होता है vendor invoice के लिए, ठीक है, फिसकलिया जो भी है वो सब आ गया है यहां पर और यहां से हम क्या गर देगा इसको, पोस्ट देखिए पोस्ट होगी हमारा डॉक्मेंट नमबर हमारा यह जन्रेट हो चुका है ठीक है यहां से हमारा पोस्ट हो चुका है अब आपको अगर डॉक्मेंट देखना है चेंज करना है तो डिस्पले हम यहां से कर सकते हैं देखिए यह वाला डॉक्मेंट है अब आपको पता नहीं है तो बस आप यहां पर डॉक्मेंट लिश्ट माज़ेए यहां पर रन कर दीजिए यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर देखिए अगर मैं इसे जनल लेजर वीव में देखता हूं जो आपका चीना एंड कंपनी जो हमारा वेंडर है उसका जो बैलेंस वो किस अकॉंड में जा रहा है ठीक है और इसा एंट्री वीव में देखनेंगे तो हम इस तरह से चुक्त है अब हमें बैलेंस देखना है ठीक है बैलेंस देखने के लिए हम काएंगे accounting, financial accounting, accounts, payable, accounts बैलेंस देखने के लिए हम आएंगे FK 10N में ठीक है ये हमारा क्या हो गया ये हमारा vendor हो गया ठीक है इसको execute कर देंगे इसका बैलेंस देखी कितना दिखा रहा है 50,00,00 वाथ न Muh이죠辛े हैई इंट्ड में पहले एंट्री कर रखिया और ठीक है अगर लाइन इटम वाइस देखना है तो लबी लन 1N ठीक है यहां पर आएंगे आलगे अगना नहीं पर हम यहां पर देखे तीम इस्टेटस दिखा रहा है यह अपन आइटम खिलियर अल आइटम उपन में करेंगे तो ओंली वह दिखाएगा जो अभी आुपन में नोगी हो चुके हैं अल में सारी दिखाएगा तो हम ऐसे इस लिए देखेंगर देखें देखा रहा है हमारे कि यह दो कमेंट दिखा रहा हमारे ठीक है तीया है ᥌नच प्रचेंज मेंटरी है हमें टोटैंस के डाला कर रुपया फेकर ठीक है वह कैसे करेंगे हमारा दूसरा टॉपिक है इस तरह से वेंडर इंवाइस आप पोस्ट करते रहेंगे इसके वाद आता है वेंडर पेइमेंट करनी है हमें एफ डैस 53 से ठीक है तो उसके लिए हम क्या जाएंगे फानेशल अकाउंटिंग पेबर ने अगाउंट पेवर टॉक्मेंट रिंट अव्टुवेंट अव्टवर से अज़ियों प्रिश्ट कर्विक है इसका हमारा एफ डैस 53 से डॉक्मेंट डेट कब अम इसे पेडरें शुपर को दोकुमेंट डेट हम रिए हम देट हूं इसके डालते हैं प्लिक है है बै पहले हमारा है कि ए detail इसके बाद आता बैंक डटा उसके बाद आता ओपन-आइटम सेहें ठीक है तो बैंक आच्ऊट अकैनप किस अकउंट से हम प्रेमेंट कर रहे है अ ह है कि अचुशुन करने है यह इंटced यहां पर आएंगे आप इसके दो बिल दिखा रहा है तो हम किसकी पेमेंट कर रहे हैं सुपोर्ज हम बन लाक पीज वाली पेमेंट कर रहे हैं या पचास जार वाली तो हम क्या करेंगे किसी स्क्रीन पाएंगे आप ये टाल देगे तर्वन प्यामेंट करेंगे इसको किस वेंडर को असरे करेंगे है टूच वेंडर हमारा चीन की चीन और कंपनी आगया अब यहां पर करेंगे प्रॉसेस ओपन ना पर वैलुडेट टाल देंगे और यहां पर शॉट्टेक टाल देंगे कि यहां पर हमारे को दो दिखा रहा है इसके पचाज आरका और एक लाग का तो हमने कितनी प्रेमिंट करने है उसको एक लाग रुपी डाला है हमने वन लाइक बट एसाइन कितना रिखा रहा है यह तो हम जो पचास जार वाले बिल्कुट कर देंगे इसको गया कर देंगे उसको गया देंगे अनस्यक्ति एंस्वारा यह हो जाएगा और जो हमारा यह है वह देखिए ब्लू करेगा तो यहां पर आम नॉट असाइन ऑलवेश सब्सक्राइब क्या होती है जीरो होती ही अब यहां पर हम इसे क्या कर देंगे है यहां सिमुलेट करके देख सकते हो ठीक है उसके बाद हम बैक आएंगे कि दोबारा से करना पर दोबास हो देंगे कि आगे इसको पपताज आयल पर डल क्छलिक कर देंगे है विजल हो गया जी अब इसको क्या कर देंग है और अब अब tendency लाइन आइटम वाली रिपोर्ट पर जाते हैं और यहां से इसको करते हैं लिस्ट में जाकर रिफ्रेश करते ही क्या हो गया कि अगर कि अगर हम यहां पर आएंगे दुबारा से अभी अलमन में और आइटम कर देंगे और इसको रिफ्रेश करते हैं ठीक है यह देखिए एक लाक रुप वाली पेमेंट हो चुके हमारी ग्रीन होगे ग्रीन का मलब यह आइटम क्लियर हो जुका है और जो रैड कलर का शो कर रहा है यह क्या हमारी अभी ओपन आइटम है 50,000 अभी हमें इसको पे करने हैं ठीक है तो इ इस पेमेंट और कर देते हैं हम कितने की पेमेंट करने हैं अब हमें 50,000 की ठीक है पार्टी को प्रॉंसर्स ओपन आइटम है अब देखिए एक ही बिल दिखा रहा है यहां पर इस पर डॉल क्लिक कर देंगे हमारी जीरो हो गया जीरो होती हम इसे क्या कर देंगे इसे यह भी पेमेंट हो चुके हमारी ठीक है अब हम जाएंगे अपनी लाइन आइटम दुबार से हम इसे ओल आइटम कर गए अब दी एलन वन को एक्जीक्यूट करेंगे देखिए सारी पेमेंट हो चुके इसका बैलेंस क्या हो गया जीरो तो हम अपनी इसका अकाउंट बैलेंस चेक करते हैं डिस्प्ले अकाउंट बैलेंस अकाउंटिंग इस वेंडर का अकाउंट बालेंस चेक करते हैं देखें डेडलाक क्रेट हो गया हमने इसको सारी पेमेंट करते हैं तो मुझे आशा आपको वीडियो अच्छी लगई होगी आपको संजमाया होगा अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते ह हो एंड प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक है हलो फ्रेंड्स वेलकम तुमाय यूट्यूब चैनल मेरा नाम है वांशो गर्वाल और यहां पढ़ते हैं एक साट एलियन सपी अफाइस यूमर्ट आज हमारी सपी की 15th क्लास है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं पार्शल आज का टॉपिक हमारा जो होगा वह यह होगा पार्शल एंड इससे पहले यह सारे टॉपिक हम कर चुके हैं अगर आपने यह वीडियो नहीं देखें तो हमारे चैनल पर जाके ऐसे पीपी को राम से प्लेजिस्ट आपको मिल जाएगी वह आप चेक कर सकते हैं तो पार्श को प्लीज सब्सक्राहिब मैं चैनल एंद वीडियो को जदध सजदध्र लाइक करिया एक शेयर करिए तो आयए भी श्टाट करते हैं पार्शल एन्रेजिडियल पेमेंट तो लाश्ट वीडियो में हमने जो करा था वो करा था vendor invoice creation and vendor manual payment जिसमें हमने vendor invoice बनाया था उसकी payment करीती fully अब हम करेंगे partial payment तो partial payment का पहले मतलब क्या होता पार्चल से हमें समझ में सीधा आ रहा है part में payment करना अगर सुपोज हमने किसी एवेंटर का एक लाक रुपे का माल ख़रीदा तो हमें उसे पार्ट में प्रेमिंट करना है तो वह मैं SAP में कैसे करते हैं तो आज वह हम सीखेंगे तो आज़े श्टार्ट करते हैं इसके लिए मैं क्या करता हूं? mieć लिए क्या कॉन न对 quién G7 बैंकि दूसरा शेशन अगया के और यह वैसे हमिद सेशन ओपन करते हैं मैं कि एसे मैक्सिमम स्च सेशन ओपन कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम यूज करेंगे इन्वाइस पहले हम एक इन्वाइस करते हैं कि मैंने क्या पताया था आपको FB60 पर वेंडर इन्वाइस क्रेट होता है और आगर आप इसे लांग वैसे जाना चाहते हैं अगर वैसे जाना चाहते हैं अकांटिंग मौनेंश्ण अकांटिंग एकंटुट करते हैं अपना सेलक्ड कर लेते हैं कि वीडियो में मैं बता चुका हूं यह आपको तो वेंडर इन्वाइस ही हमाई चीना इन कंपनी आ गई हमने 23 परवरी को एक वेंडर इन्वाइस क्रेट किया ठीक है अमाउंट इसका लिए हमने 1,00,000 रूप या इसका अमाउंट हम लेते हैं सुपोस्थ 50,000 ठीक है इसका टैस्ट क्या हमने क्या खहिना था परवरश की अंदमाक्री अजो में कल पूए हम उनिर हम सरत क्रेट कर लेते हैं परवर थी या वह तो यह पर यहाँ पर टैस्ट कर दो इसला इंट्रिर हो गई है सिमिलेट करके आप देख सकते हैं अब हम आते हैं अपने दूसरे शेशन पर यह हमारा पहला शेशन था हम दूसरे शेशन पर इसमें हम वेंडर की लाइन एटम चेक करते हैं ठीक है अब डायट जा सकते हैं अगर आप लॉंग प्रोसेस से जाना चाहते हैं तो अकांटिंग फानेशल अकांटिंग एकांट्स पेबल उसके बाहर अकांट्स यहां पर हम वेंडर ढल देंगे और यहां पर यहां पर वेंडर डाल देंगे कौन सा वेंडर है और कंपनी प्यूत बी अर्पिल है अगर आपके डाल दीचाघतल के लिए जो हम इसको प्रॉसेस करते हैं यह देखे इसका प्रॉसेस में एक लाग का और उपन में जो ग्रीन हो रही है वो किलियर है और जो राट हो रही है इसका मलग यह क्या है अभी इनकी पेमेंट डिवा है के करने हैं अब हम इसको पे करते हैं पार्ट में पार्शल पेमेंट तो पहली पेमेंट मैं इसकी कर रहा हूं तो पेमेंट करने के लिए अब हम आते हैं अपने थर्ड सेशन में यह देखें यह थर्ड सेशन हो गया पेमेंट के लिए हमने हमारी जो टी कोड था एप-53 ठीक है और वैसे जाना चाहते हैं आप अब आपक्रण कर रहे हैं कर रहे हैं 126 अपने इस अकाउंन्स कर रहे हैं कितने का रहे हैं चार्जर का मिलता है अभी हम इसको कर रहे हैं और किस पर्टिकुलर वेंट को कर रहे हैं तो यह हमारा यह हमारा वेंट रहे हैं अब करेंगे प्रॉसेस ओपन आइटम में आगए अब यह देखिए अब यहां पर जो एमांट एंटर किया है वो 20,000 रुपे किया है अब हम इसको किते रुपे कर रहे हैं 20,000 रुपे ठीक है अब हम इसको किते रुपे कर रहे हैं 20,000 रुपे ठीक है अब हम इसको करते हैं save कर दिया देखिए डॉक्मेंट नमबर जनरेट हो गया अब हम अपने दूसरे सेशन में आदे जिसमां वेंटर लाइन इटम डिस्पले देख रहे हैं यहां पर बचा जा रहे है यहां पर लिफ्ट में जाएंगे है रिफ्रेश कर देगे इस अब लुक्त है अब यह जाए अब यह जाए अब दिखा रहा है अब दिखा रहा है अब दिखा रहा है तो पार्शल प्रेमेंट वाएंगे हो ठीक है है यह हमारा हमwo ladas कर करके इसको और वह जाए यह हमारी को है यह यह कर नहें करना तक यहां जाद रिभी कर देंगे देखेनák यह पंद्रह हजार हजह अब हम चाख करते हैं हम यहां से रिफ्रेश करेंगे ano यह देखिए पचाजार का बिल था इसमें से दो पेमेंट होगी केजएट पेमेंट है बीस यार उदस यार की पेमेंट कितनी अब बागी रही है बीस यार ठीक है अब हम इसको बीस यार भी पे कर देते हैं कि अब प्रॉसर्ट ऑपन आइटम अब यह केजएट वाले तो हमारी पेमेंट है तो इसको हम डॉबल किलिक कर गए एंसलेक्ट कर देते हैं अब यह आवे पच्छाए अब देखिए हम बीस यार पेमेंट कर रहे हैं अब इसे कि सौरी तीस यार करनी है हमें है क्योंकि हमने अभी कि अब यह अब दीस यार पेमेंट कर रही है अबने कित्य कित्य कर रहे हैं इसको अब दस यार और बीस यार अब बीस यार पेमेंट कर लिए हैं कि अब अब कर रहे हैं दू दूल कर रहे हैं तो यह हैं अबर सब्दय कर रहे हैं अबादर बीस यार अब देकर और दोंकित्य कर अब अब है कि सबको सेलेट कर देंगे कि टोटल विल हमारा पेमेंट हो रहा पचाज़र का बिल है इसमें से 20,000 पहले वेज कर चुके हैं दसजार रहे हैं तो टोटल लारा अब हमें पार्ट पर जाने की चाब होती है सीधा स्टेंडर से हमारी पेमेंट हो जाएगे लिष्ट एंडर आएंगे और यहां इसको सेव कर देंगे तीन आ जाएगा तीन नंबर अब देखते हैं अब नहीं यहां पर आके यहां पर लिष्ट माएंगे रिफ्रैश यह देखिए टोटल विल हमारे payment हो गया open में कुछ नहीं है अब सारा क्या हो गया वहारा 0 निल हो गया हुआ ठीक है 0 हो गया तो पार्ट payment basically क्या है कि हमें part में जो हम payment कर रहे है उसे हम क्या करते है partial payment अब partial payment में क्या होगा हम एक बिल और जलनेट करते हैं टु pussy is the manом बनाते हैं पचाजार रुपए ति हमें आधा थिर्ण हमने एक क्रांट कर लिए सब्सक्रास का हम पनिक है करने आप पयमेंट मैं क्या होता है है अपनी आते हैं अब प्रहुट कर लिया है थीक है है कि अब कि अधिक में प्रहुट कर रहे हैं यह यह व्मारा वेंडर राइडर प्रॉसेज उपन आएडर ठीक है अब यह देखें में हाँ पर पार्शिल पेड़ रेजिडियल में आएगे अब हम कित्ती पेमेंट कर रहे हैं 20,000 रुपे डबल क्लिक करते ही और यहां पर क्या लिया है रेजिडियुल आइटम कितना हो गया 30,000 रुपे के रेजिडियुल हो गया है ठीक है 20,000 रुपे हमने उसकी पेमेंट कर लिए ठीक है अब हम इसे सेव करते ही देखें क्या हुआ कि एक विल हमारा तीज़ार रुप्य का जन्रेट हो गया करके हमना इस रगए सेव हो गया हमारा ठीक है अब इससे हुआ करते हैं अब यहां पर देखो पहले क्या होता पार्शल प्रेमेंट में जब तक हमने लास्ट प्रेमेंट निकारी ओपन ही रखा इसमें क्या हुआ एक उन्हें नया इंवाइस बना दिया 5004 नंबर का एक डॉकुमेंट अटोमेंटिकल ना जन्रेट कर दिया नियू इंवाइ पर ने इनवाइस बना दिया और उमने 50,000 का इन्वाइस बनाया था ओसट को इसने क्या करा पूरा का पूरा मां की टिप्लीर करदिया अब 4 का रर्फरयंट इन्नने उसको दे दिए कि चार अधा का reference अब जितने का मैं clear करता रहूंगा वो clear होता रहेगा बाकी जो remaining amount है वो open में दिखाता रहेगा तो residual part payment में यह difference है कि residual में क्या हो रहा है कि जितना बाकी पैसा रहता है बस वो ही open में रहता है बट part में जब तक हम final payment नहीं करते हैं वो open में ही दिखाता रहता है तो 30,000 रु बहुत प्रेमेंट करते हैं इसको suppose अब तरस जार रुप प्रेमेंट कर देता हूं अब अब इस अब इस अब पर प्रेजिडियूल में चला गया ठीक है अब में से सेव करते ही विर से अब से पूछेगा इस पर आगए है कि दियू इनवाइज है कि अब कि ट्रेंटी थावलेंट रखाम ठीक है तुसर शेव करें अब यहां से फिर से रिफ्रेश करते हैं अब यहां को अब देखेंगे अब देखेंगे में कितना आ गया बीस जार रुपर की जो पेइमेंट अब अब देखेंगे अब देखेंगे चेंज हो रहा है पांच हो गया ठीक है और जो हमारा चार वाला था करता हमारे चार वाला कि हमारी मजा पकी बीट तreek को इस तरह से bajo कर चिद्ने का बिल होता रहता है और तरह वह जाता रहता है बाकि सावरा हमारा किलीघ्र में जाता रह ठीक है तो इस तरह से एंपार से और अगर्र्ट करता हूं अब हम सीधा डाइट टैप से ही देखे जिरो हो गया है यहां से पेमेट कर सकते हैं यह हमारा प्रेश्ट लिए लाइन इटम को देखे सारा हमारी पेमेट हो गई कोई ओपन में नहीं है सारी पेमेट हो जब तो इस तरह से यह डिफ्रेंस होता है हमारा पार्ट्स डिश्यूल पेमेट का तो मुझे आशार आपको वीडियो अच्छी लगे होगी अगर आपको अच्छे लगे तो लाइक करें एंड शेर करें एड प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थेंक यू हेलो द्स वालकम तुमा यूटूब चैनल मेरा नाम है मांशो करवाल और यहां पढ़ते हैं एक सब्सक्राइब एक सपी अफाइसी हो मटड़ीए आज हम SAP की हमारी 16th class है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं automatic payment program तो इससे पहले हमारी 15th class हो चुकी है अगर आपने वीडियो नहीं देखिए तो हमारे चैनल पर जाके आप सारी हमारे SAP FICO को नाम से हमारे चैनल पर आपको एक playlist मिल जाएगी उसमें हमारी सारी वीडियो अभी लेवल है तो आप देख सकते हैं तो आज का जो हमारा topic है automatic payment program ठीक है automatic payment program को start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल अगर आपको वीडियो अच्छे लगती है तो लाइक करें शेर करिए तो आई चलिए स्टार्ट करते हैं automatic payment program इससे पहले class में हमने जो पढ़ाता है वो पढ़ाता पार्शनल रेजिट्व पेमेंट टीक है और उससे पहले पढ़ाता वेंडर पेमेंट मैनुली तो इसमें क्या था हम मैनुली पेमेंट कर रहे थे यह जो हमारा टॉपिक है यह आपको जबी संज में आएगा जब आप हमारी पीडियो देख लेंगे तो इसके लिए हमें क्या करना है अगर वन वाइवन करेंगे तो इसके लिए हम यूज करते हैं एक बार चलाएंगे हमारी जितने भी हम वेंडर जो भी सेलेक्ट करेंगे इसके लिए हमारे जो टी कोड है वो है एक तो यह है एक मैं आगे आपको बताओंगे तो हम आते अपने SAP में तो हम सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा अगर आप विदाउट टी कोड से जाना जाते हैं तो उसके लिए करना पड़ेगा आपको यहाँ पर जाएंगे SPRO SAP Reference IMG यहाँ पर आएंगे Financial Accounting New Accounts Receivable & Payable Business Transaction, Outgoing Payment, Automatic Payment Program and Payment Method Bank Selection यह सारे ओक्षिन आपको सब्सक्राइब करने हैं तो हम टी कोड के थुरू कर रहे हैं इससे एजी रहेगा तो पहला FBZP तो यह सारे हमें configure करने पड़ेंगे सबसे पहला option है all company code ठीक है तो step by step जैसे मैं करहाँ ऐसी आपको follow करना है तो all company code पर आए हम clear उसके बाद यहां पर new entry तो सबसे बहले हमें यहां पर डालना है company code तो company code किस के लिए हम पी आर पील के लिए sending company code and paying company code दो option आ रहे है एक हमारे required के लिए क्या होता है यहां पर टीके राइट का जो symbol आ रहे है इसको required entry इसमें फिल आपको करना ही पड़ेगा और sending company code में नहीं आ रहा है ठीक है तो हम यहां पर डाल देंगे अगर्ण प्रेमेंट किस के थरू होगी व्यार प्ल ठीक है इसकी कोई यूज नहीं है ओभी तो हम इसको बास ढरच रहे हम यहां से से रहे हम पर आपको इसमें इतना ही करना है गार्द है आ यहां पर पेंग कमपनी कोट क्या हमारा बी यार पियल मिनिमम एमांट पूर इंकम्बिंग पेमेंट एंड पर आट विए तो मिनिमम एमांट कुछ भी डाल दीजिए इस वह पर इसकी कोई रिक्वर्मेंट निया इसको फॉर्म्स नाएंगे कुछ फॉर्म्स जो होते हैं कि यह सुन दे लिए ठीक है यह ले लिए ठीक है इसको क्या कर देंगे सेब हो गया अब बैक आ जाएंगे हमने दो श्टप कर लिए हैं और कंपनी कोट एंड पेंग उसका आधा दा पेमेंट मैथर्ड इन कंट्री तो पेमेंट मैथर्ड में आते हैं कि इसमें जितनी कंपनी हैं अब पेमेंट मैथर्ड क्या होता है पेमेंट मैथर्ड करते हैं अपनी कंट्री कर लेथे इंडिया इडिया में आ भए यह स्ट्रीयंट से बना रखए हैं बाकि जो वाइडिपॉल्ट होते हैं जैसे बैंक ट्रांसवर हो गया चेक्स हो गए तो इसी तरह के जो मीडम होते हैं उनको कहते हैं पेमेंट मैफ है ठीक है यह डिफॉल्ट हमारे बने होते हैं बैंक ट्रांसवर यह बाकि श्टुटेंट्स ने बनाए हुए हैं तो इन पर हम कन्फूज मत हो ना आपको बनाना तो विर्क है नम ने क्या क्या ढालत ना इंडिया अपना सिलेक्ट कर ना आप negativity कर आई हैं जो बीचले भी आपको ऑपने नांस औरिकी बनाना चाहते हूं डिस्क्रिप्शन डाल देना है यहां पर आता है में जो चीज है document type for payment and clearing document type जो है हमारा payment के लिए वो होता है KZ और invoice के लिए होता है के आर यह चीज़ ध्यान रखने हैं आपको तो हमने यह document type क्या रख रख रखा है KZ for payment यहने इससे previous वीडियो में आपको बता रख रखा है ठीक है बाकि कुछ नहीं छेड़ना है आपको बाकि सब कुछ सेम है यह देख लिए इस तरह से आप करेंगे और यहां से पर देंगे विससे से है ठीक है अब रहका जाना है हम दिख उसके बाद आता है payment method in company code अब हमें अपने company code में उस payment method को आपको यहां से आप चलेक्ट करोगे तो आपको बहुत सार दिखा देगा तो हम क्या कर रहे हैं वाई वाई मैंने माँचे चूज किया तो जो प्रेवन बनाओगे वह यहां पर आपको डिस्प्ले कर जाएगा ठीक है यहां पूछा मिनियू एमाउंट लिमिट हमने डाला सो मैक्सिमम कितना डालना है मैक्सिमम आप कुछ डाल लिए या कितना इंफिनिट्री डाल दीजिए कि हम कितनी प्रेमेंट कर सकते हैं बस आपको यहां पर सेब कर देना है कि अधर को इतना काम हो गया हमारा कि देख्षब देखा जाता है अब को और यूपन डेखे कि इतना काम हो गया आपका अब बनाना आपको हाउस बैंक हाउस बैंक अपनी कंपनी के लिए बनाएंगे है अब हाउस बैंक बनाना आपको तो आपका एकाउंट किस में है सुपोर्ज हमने डाल दिया कि इस बैंक की जो आपको प्रोवाइड होगी वह डाल देंगे तो मैं अब बी डाल देता हूं अब अधिक है एंटर कर देंगे इसके बाद यहां पर देखें और और रहे हैं कुछ अब यहां पर यह खुलेगा तो हमने आपर एंटर कर दिया है तो इस एक बैंक कि रीजन का है थर्टी ट्रीडाली में है अधिक है शिफ्ट कोड होगा तो डाल देंगे उसके वाज़कों करतेंगे यह हमारा बैंक हो गया हाउस बैंक हमारी कंपनी का यह बैंक हो अब इसको हमें अपनी अपनी अकाउंट कीशे अब यहां पर डैंडर करेंगे आपनी अपनी कोट करेंगे अपनी अपनी अपने अपने डाला या SI01 या ST01 हमने की डाल दी इसकी हमने हाउस बैंक 4PRPL ठीक है डाल दिया बैंक अकाउंट नमबर जो हमारे का अकाउंट नमबर होगा डाल देंगे ठीक है अब यहां पूछ रहा है GL अब हमें एक अपना GL यहां पर एड करना पड़ेगा लिंक करना पड़ेगा क्योंकि पेमेंट जील के थ्रू होगी तो हम क्या करते हैं एक सेशन खोलते हैं जील चेक कर लेते हैं पहले बाद कि हमारे पास जील है भी लेवल यह नहीं है नहीं है तो हम बना लेंगे अधिक है असेट्स में आते हैं यहां पर ब्यार्पियर यह कंपनी देखिए आईटी अप्सी से इसे हम चेंज पर देते हैं तो है अधिकर करेंगे है अपर क्या कर देते हैं तो कि आप है थ्यूंट सेब घ्राइब से जोगा अब जील का क्या है जील है तूर्ण इसकों से पर देखेंगे तक ट्रूंट अब इस जील को हम यहां पर क्या कर देंगे है लिंक कर देंगे कि अब यह अब यह अब यह चार्ट अप अब इस तरह से अब दूसरा है तो आप इसमें एड़ कर सकते हो अब हम क्या करते हैं अब यह अब यह अब हम क्या करते हैं अपने जील में इसको चेंड मोड में लेते हैं और कंट्रोल बैंक डेटा में आते हैं यहां पर अपना हाउस बैंक इससे लिंक कर देंगे जितने भी आपके जील होंगे जितने भी अकॉंट नमबर होंगे उसको यहां पर आपको उसके अकॉर्डिंग एड करना पड़ेगा इसको हम सेब कर देंगे को मरसे कि अब हम przeci we have one अगय उपने ब draufgewalt every अघप है तो हम देख लेतें हमने सब सब्सक्राइल कंपणी कोड में आज किया खिर पेंग कम्स कोड में अबने देखा पिर पेयमें हमने अपनी अब आता है हमारा bank determination यह main है इस पर अब जो भी हमने step करें वह हम इसमें यूज करेंगे सबसे पहले है अपनी company code को हमें select करना तो हमारी company code अब आते हैं पहले रहें तो पहले आरा payment method क्या है हमारी company का देखो जितने भी होंगे वह दिखा देगा हमने एक ही कर रहा है तो एक ही दिखा रहा है वाई ठीक है उसके बाद करेंशी हमारी आयना रहे है ठीक है और अब करेंशी आयना रैंकिंग ओडर से बंड डाल दिया हमने अगर आपके और भी है अब हम यहां से स्ट्रेट कर लेंगे और में अमारी company का ऑटमेटिक भी आदेगा ठीक है इस बैंक के तरह है रेंकिंग और होगे इसको क्या कर देंगे अब आते हैं अब इसका बैंक आप नियु एंट्री है आउस बैंक क्या हमारा है आज बैंक हमारा सिटी बैंक कि पेमेंट मेंसर्ड क्या था हमारा कि वाई करन सी आयन आर एकाउंट आइडी एकाउंट आइडी जो में बनाए थी सिटी सिरो बन वाज जाएगी कि इस सब इस सब एकाउंट जो हमारा जील वह यहां पर आजाएगा थीटी बैंक ठीक है इंटर कर देंगे से अधिक से वह गया अब आते हैं बैंक अकाउंट इन हैंस ठीक है जो इसे इन वह इंट पर क्लिक करेंगे वह इच करेंग के में में थे वह यह आजेगा हमारा करेंशी आये ना रेंकिंग ओडर गौन एकाउंट आइडी इसकाउंट आइडी सिटी जिरो वान ठीक है बैंक अकाउंट इसको सेव करेंगे अब आते हैं अब आते हैं अब में डालना है ठीक है उसके बाद यहां पर वह हाउस बैंक हमारा एकाउंट आइडी एकाउंट आइडी जो हमने बनाई थी सिटी जिरो वान को जाएगी डेस फूर पेइमेंट कितने दिन अलाव करें तो हमें आइड वैलुडेट वैलुडेट भाएंगे फिर से निवांट इमन मेंट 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 हमारा वाई है ठीक है हक्नि है हाउस बैंक हमारा सिटी मैं हैं है एकाउट आइडी है कि जीटी 01 रिमिट हमने सेट कर दी कि इतने मांट की लिमिट चाहिए ठीक है चल्यक्ष्क और फ्शलोच्य बश्कार वास इतना काम करना आपको जो भी हमने करा है बस बहुत आजाना अब हमने सारी कॉंफिकेशन कॉंप्लीट कर चुके हैं अब हम पेमेंट करके देखते हैं कि किस तरह से पेमेंट होगी तो फर्स्ट आफ और अपने फ्बी एल वन एन में जाते हैं वेंडर लाइन एक और चेक करते हैं कि हमें किस-किस बिल की पेमेंट करनी है तो हमारा बी ओके हमारे टमेंट कीपमेंट करनी में तो अभी honest करते हैं ऐसी आपके और गर्ण तो उनकी भी आप एक साथ पेमेंट कर सकते हों तो पेमेंट करने के लिए हम कहा जाते हैं बाहर आते हैं इसको यह ऊसको अपको आपको दिखा दूँगा दो बिला हमारे ड्यू उपन का मतलब यह रडड रेडड लायन जो और यह ऊपन है और जिनकी पेमेंट हो जाती है वह क्या हो जाते है देखें मैं अपको दिखाते हैं और यह मैंने अपन ही करा है तो पनाएंगे हाँ पर और ले लेता हूं मैं ठीक है और लेने से क्या होगा यह टोटल देख आपको यह देखिए गरीन का मतलब इनकी पेमेंट हो चुकी है और यह जो हमारे रैड में आ रहे हैं इनका मतलब यह ओपन है यह भी डियो होगे हमारे ठीक है अब हम्ने निव शेशिन में आते हम के पेमेंट करते हों ठीक हैं पेमेंट करने के लिए सबसे पहले एक काम करना पड़ेगा जूह हमने पेमेंट मेफट बना ये था उसे हमें अपने एड्र अच्ब अइड्ज करने के लिए हमने के इस मारणों olsun olsun Kelsey करंए करने के लिए है हमारा ध्यक्तप सेट्व कर लेंगेए और यहां पर देखें पेमेंड मेथट में है नइसे हमस्य लगतर नहीं छोंज क biz से रहीं तो दउने ठीक है यहां पर आपको डालना पड़ेगा अगर नहीं ड के तो पैमेंड नहीं होगी ठीक है अब उसके बाद कि जो टी कोड होता है पेमेंट रंग करने का एफ डावल वन कि अब हमें पेमेंट रंग करनी है तो लैस हैं पेमेंट रंग करने का टी कोड़ है तो अब हमें पेमेंट रंग करने है अब अब आज की डेट क्या है उननीस मार्च को मैं पेमेंट रंग करने के लिए आपको इडेंटिफिकेशन डालना है यह आप है तो वह दाला बैट 01 ठीक है दीए फिर उसके बाथ किया करना होता है हमें पैरमीटर सेट करने होते हैं ठीक है पैरमीटर में क्या क्या आथा यह सब सबसे पहले आता है कंपनी कोड का मारा बीडिया अच्छे लेट पाइमन्ट मेंस पर चुब और करना पड़ेगा यहां एड़ करके और इसको करते हैं कि क्लिक और यहां पर अब नेक्स्ट पेमेंट टेट तो हम नेक्स्ट किया करें देता है अगले दिन की डिट डाल सकते हैं अब यहां पूछ रहा है वेंड़ में क्या कर सकते हो आप वेंटर में आप इंडिविजल वेंटर भी स्लेक्ट कर सकते हैं यहां से जो हमारे वेंटर है यह ऐसे भी स्लेक्ट कर सकते हो यह आप रेंज दे सकते हो कि इस वेंटर की टू इस वेंटर की यह आपके मल्टिपल वेंटर जिंजिन के आपको प्रेमेंट करनी है जिंजिन प् तो आप जिस तरह से करना चाहें कर से कदेगा तो यहां पर इतना करना है फिर इसके पास जाना है अडिशनल लॉग में अपको यहां पूछेगा डूडेट चेक अब डूडेट का भी मैं आगे पढ़ाऊंगा आपको डूडेट एक आपका टॉपिक है वहाँ पढ़ेंगे इसके पूछा है payment method selection all the additional log हम क्यों बना रहे हैं अभी मैं आपको बता हूं वह क्यों बना रहे है payment method selection in all case payment method select करना है payment method जो हमने वाई बनाया है वो करना है यहां पर vendor कौन सा vendor है हमारा यह यह चीना ठीक है उसके आद हम बस यहां से करना है हम स्टार्ट में जाते हैं dormant parameter हैं हमारे parameter क्या होगे Presairs अब हमें क्या करना या अज करते हैं पर फॉपोजल बनाना तो फॉपोजल पर करके यहां पर इसे स्टार्टिक कर देंगे और किसको रॉपोजल डेखते हैं डिस्प्प्रोपोजल नहीं अब पर और रहा है चस्मा बना हुए देखें यहाँ पर प्रोपोजल हमुआ चैक करते हैं देखे प्रोपोजल आगे हमारा कित्ते की पेमेंट आज ये टोटल देड़ लाग की अब देड़ लाग में भी कौन-कौन से पील है वो दिखा देगा आपको एक लाग का दो बिल थे हमारे मैं आपको दिखा रहे था हूं दूसरे में में मिंबर उपन है पर देखे दो बिल profit दोखे बालना है यहां यहां कि किस किस तरह से हमारा payment-run हो रही है कैसे यहीं दो अब हमें कुछ नहीं करना है वस अब यहां पर क्या करने में payment-run करते ही स्टार्ट एंटर करते हैं तो अब हम जाते हैं अपने अब हम इसको यहां से रिफ्रेश करते हैं अभी देखें यह रैड में है अब रिफ्रेश करते ही ग्रीन हो गया पेमेंट हो गए हमारे यह हमारा कि अगे क्लेरिंग डॉकुमेंट यह हमने चेंड रही है कि अगर को टोटल डेल लाग रुपए की हमारी यह दो बिलते के जाई डॉकुमेंट से हमारी इन दोनों की पेमेंट इस्ट हो चुकी है ठीक है तो इस तरह से हम automatically payment program को run करते हैं यह थोड़ा बड़ा टॉपिक है तो इसे ध्यान से करने की ज़र्वत है इसमें क्योंकि थोड़ी problem आ सकती है आपको तो थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखना और मुझे आसे आपको इच्छी लगी होगी अगर आपको भी डाउट है तो आपको करते हों सकते हैं थैंक यू अधा यूट्स वालकॉम टुमाइए यूट्यूब चैनल मेरा नाम ही वांश्यो करवाल और यहां पढ़ते हैं एक्साट एलिन SAP FICO मर्डू आज हम SAP पढ़ने वाले हैं जिसमें आज हमारी SAP की सत्रवी क्लास है 17th क्लास जिसमें हम इस से पहले हमारी 16th क्लास हो चुकी है 16 क्लास अगर आपने वह नहीं देखिए तो हमारे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में आप जाएंगे यहां पर आपको SAP को नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी सारी वीडियो आविलेवल हैं आप महां से चेक कर सकते हैं और अगर आप हमा सब्सक्राइं तो आज का टापिक में हम जो पढ़ने वाले हैं वो है down payment for vendors हमारा एकांट से बल मोड्यूल चल रहा है जिसमें हमने define account group यह सब पढ़ चुके हैं जिसमें आज हम पढ़ रहे हैं वेंडर पोड़ेमेंट वेस्ट कली होती क्या हैं down payment means होता है advance देना सुपोज आपको जैसे मैंने एक्जामपल लिया है आपको कोई मेट्रियल पर्चेस करना है ठीक है लाइक मैंने का 50,000 रुपर का मेट्रियल है तो वेंडर ने क्या का कि आप मुझे 20,000 रुपर एडवांस डाउन पेमन दे दीजिए ठीक है तो पहली एंट्री क्या होई उसको एडवांस पेमेंट कर दी है ठीक है उसके बाद हमने उससे खरी लिया 50,000 रुप तो हमने एंट्री क्या पास करी पर्चेस अकाउंट डैबिट टू वेंडर इसका मलदा अब हमें वेंडर को कितर पर देने 50,000 ठीक है अब थर्ड एंट्री में क्या है पेड अमोंट करने के लिए सबसे पहले हमें एक जील बनाना पड़ेगा तो इस तरह से एंट्री होती है जो मैनूल काम करते है अब इसको सबसे पहले हमें एक जील बनाना पड़ेगा अब यहां पर हमें जील बनाना पड़ेगा कंपनी हमारी बीवाई पील पर काम कर रहा हूं मैं समय ठीक है यह हमारे जील है संट्री करेटर जील अभी तक हम यूज कर रहे थे यह रिकंसिलेशन अकाउंट अब वह में एक जील बनाना पड़ेगा असेट्स में एडवांस टू वेंडर देखिए मैंने बना रखा है मैं आपको दिखायता हूं सिंपल आपको क्रिएट्स में बता चुगा हूं जील क करेंगे वेंडर यह जरूर सेलेट्ट करना है आपको ठीक है यहाँ पर रिकंसिलेशन अकाउंट जीजिरो सिस्टी बस आपको इतना काम ठीक है बस यह जील आपका ट्यार हो जाएगा एडवांस टू बेंडर अकाउंट ठीक है यह बना लेंगे आप सिंपल इसके बाद भ अकाउंट पेवल लिशीवल और पेवल विनिस ट्रैंजिक्शन यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे यहाँ अलग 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 इसपेशल जील है अलग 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 तो तो हम अपने करनाना चाहते हो तो अपना यह आ करना से जो आपको रखना वो ढह सकते हो बना सकते हो लेकिन मैं स्टैंडर्ड यूज्सillah अंग तुरflower एपके लिए करेंगे अपने चार्ट अब इसको करेंगे जो आपका चार्ट अब यूज करते हैं वह आपको लेना है और इस पेशल जी एल एकाउंट मैं आपको वह लेना है जो आपने एडवांस टू वेंडर बनाया ये वाला ठीक है ये चीब जिद नखनाराग नहीं है दिकंसेलेशन अकाउम्ट में ये लेना और ये चलता प your your लेये की है कि आप यहां से से सेशव करने स्यर्ट मेलें अब आप आंणार करते हैं ठीक, एंट्री पोस्ट करने के लिए हम direct SAP easy access में आके यहां पर financial accounting और यहां आएंगे accounts payable, document entry, यहां पर option आएगा down payment का है, यहां देख रहे हैं, down payment, पहला down payment request, down payment and down payment clearing, ठीक है, तो request का ज्यादा यूज़ नहीं होता, request आपको करने हैं तो यहां से आप कर सकते हैं, कुछ down payment जब मांगता है तो उसके लिए करते हैं, मैं इसे नहीं कर रहा हूं, मैं direct क्या कर रहा हूं, down payment, down payment किस होती है, app-48 है, ठीक है, आप इस पर click करेंगे, अब एक down payment करते हैं, ठीक है, तो down payment हम कर रहे हैं, like, 28 March को एक down payment कर रहा हूं, ठीक है, किस vendor को कर रहे हैं हम, वो यहां से हम select कर लेंगे, vendor हमारी company का, भी वाइप टे का, को स्वेंडर है, ठीक है, ठीक है, यह आ गई, उसके बाद यह पूछ रहा है, एक्काउंट, एक्काउंट, किस एक्काउंट से बैंक अकाउंट डालना है आपको, इसके बाद कितने की डाउंट पेमेंट कर रहे हैं, इसके बाद कितने की डाउंट पेमेंट कर नहीं है, तो, इस पेशल जील हमारा क्या था, ए, जो हमने वहां मैंने आभी आपको दिखाया है, इस पेशल जील में क्या है, ए आ जाएगा, ठीक है, ए इसके बाद कहां जाएब को, एंटर कर देंगा, ठीक है, एंटर करने गाद इहांपर एमान्ट बंगेगा, तो, अमान्ट कितना है, चिल्द प्रेस कर देंगे, और यहां पर इसको इस दे कर लेंगे, डॉक्मेंट ठीक है, अब यह देखिये, पचास क्रेडिट हो रहा है एडवांस दे रहे हैं किसको दिने टाटा को ठीक है यहांसे इसको सेब करें कि यह हमारा डॉकुमेंट फोष्ट हो गया ठीक है अब हमने टाउन पेमेंट दे दिये हैं हमें चेक करते हैं अब भी एल वन एन में ओडिक है यहां पर हम चेक करेंगे के लिए यहां पर हमारा जो मेंडर हो आपको लेंघेन करलें कि कम में कितनी दिखा रहा है स्पेशल दियल में 20 रुप्य हमने एडवांस पेइमेंट कर रहा है ठीक है अब इसको पर नहीं सेजन में काम करते हैं अब हम नेच्ट एंट्र करते हैं परचेस की तो एप भी 65 वेंडर इंवाइस बनाते हैं तो हमने वेंडर इंवाइस हमारा सब्सक्राइब करने के बाद अब इसको सेव करें अब हम अपने इसमें आते हैं यहां से इसको रिप्रेश करते हैं पचास जार रुपे का हमारा इंवाइस है और तीस जार रुपे अपने अब हम बहार आते हैं दुबारा से अब हम जाने अकाउंटिंग में पाइंशल अकाउंटिंग अकाउंट्स पेवल डॉकुमेंट एंट्री अब हम यहां पर आ रहा है एफ डैस 54 क्लियरिंग अब हमें पहले क्लियर करना पड़ेगा उस जो हमने कि 20,000 दे रखा उसको हमें इसके साथ जो 50 जार के साथ क्लियर करना पड़ेगा इसको हम असरी डाउंपेमेंट करेंगी देखें आगे 20,000 रुपे इसको स्लेट करना है बस आपको कुछ नहीं करना है इस लाइन अटम को स्लेट करके इसे सेव कर जाएगी अब यह पूछे आप से ग्रीन और इस प्लिक करके यहां पर आप क्या करें डाउंट कर्मेंट अब हम जाके देखते हैं आदेगे अभी इस पेशल जेल में दिखा आए अब देखेंगे अब देखेंगे इस पेशल जेल हो गया क्योंकि क्लियर हो गया अब हम इसकी क्या करेंगे हमें पहले स्पेशल जेल से इसे हटाना होता है तो इस प्लिए से अठा के हमने नॉर्मल पर लिया अब हम पर्चेस की डाउन पेमेंट क्लियर करी अब तीन रोपे कि इसको पेमेंट करने के लिए हम कहां जातें पेमेंट करने आपको वीडियो में बता रखा है लाष टूप्त करने हमें 30,000 को इसको करने है हम इसको प्रॉसर्स ओपन आइटम करेंगे यहां पर वालुटेट डालनी है अब देखें एडवांस दिखा रहा है और बिलिंग दिखा रहा है तोटल तोटल तोटी के 30,000 पर डालती है यहां पर क्यांगे जीरो अच्कों सेफ कर रहेंगे सेफ करते हैं हमारी एडवांस बुक हो जाएगा अब यहां पर आते हैं हम यहां से इसको रिप्राइश करते हैं अब देखें आप कुछी ने दिखाई जाएगा अब यहां पर और कर देंगे हमारी वाइटम क्लियर हो गई है इस तरह से डाउन पेइमेंट का प्रॉसस होता है मुझे आश्या आपको समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए ज्यादे से ज्यादा वीडियो का लाइक करिए ठीक है अगें बोलना हूं प्लीज प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माइं यूट्यूब चैनल मेरा नाम है हिमान शुकरवाल और यहां पढ़ते हैं एक्सल टैली एन एसे पी एपाई सियो मॉडूल सबसे पहले हमें सब्सक्राइब में यह समझना होगा कि सब्सक्राइब का टैक्स प्रसीजर कैसे होता है सब्सक्राइब का टैक्स प्रसीजर को हम लिंक कर देते हैं यह हमारा प्रसीजर और इस पूरे को हम अपनी पर्टिकुलर कंट्री से एसाइन कर देते हैं और उसके बाद हम अपने यूज के अकॉर्डिंग टैक्स कोड बनाते हैं जो भी आपके परसेंटेज के अकॉर्डिंग हम अपने टैक्स कोड डिजाइन कर देते हैं और फिर हम उसे अपनी एंट्री में यूज करने के लिए सबसे पहले हमें कंडिशन टाइप बनाने की कंडिशन टाइप बनाने की जो हमारी ट्रैंशन कोड है वो है मैं आपको प्रॉपर जाके दिखाता हूं सबसे जाएंगे आप SPRO में SPRO में जाएंके SME IMG इसके बाद जाएंगे जाएंगे FINANCIAL ACCOUNTSG NEUE FINANCIAL ACCOUNTSG GLOBAL SETTING फफानल टेक्स ओन सेल पर जाएंगे यहां पर आपका CHECK CALCULATION PROCESZर इसपे आप क्लिक करेंगे यहां पर है Define-KONDITION भी वर कॉया है कि यहां पर कंडिशन कभ बनानी यह से अफली सो क्लिक करों है मैं आपको कॉपी करना कें ब्साता ओं यह से एख रधनार्यक किया अध seulement पहले प्हलन्से कः से बने प्रख एक सक बना रखना हम इसको कॉपी कर लेड़े हुस्ट से copy तो यहां पर नाम देंगे क्या नाम दिया है मैंने यहां पर ZGIC input center GST तो यहां पर हम टाइप करेंगे ZGIC इसके हम लगा देंगे input central GST यह आपको default रखने है पर्सेंटेज सब कुछ करने का यहां से हमें क्या कर देना इसको यहां से से पर देंगे से हमारे एक कंडिशन टाइप बन गई हमारी दूसरी बनाते हैं कौन सी बना इती हम ने हम बनाएंगे ऐसे हम दूसरी तयार करते हैं इसको हम इसका नाम क्या देंगे इसका है जैट जी आई एस इंपोर्ट सेंटल स्टेट जी एस्टी तो यहां पर हम आएंगे यहां देंगे जैट जैट जी आई एस तो जैट जी आई एस इसके आगे लगाते हैं इंपोर्ट इसको एंटर करेंगे एंड उसके बाद इसको सेव करेंगे इसके बाद थर्ड बनाते हैं इसको हम कॉपी कर लेते हैं इसके लिए हमने क्या नाम दिया है जैट जी आई आई जैट जी आई आई इंपोर्ट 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 इस तरह ऐसे हम आउट्पूट का बनाएंगे आउट्पूट के लिए आप डाल दिया ओ यूट्पूट इंटर करेंगे और इसको आउट्पूट हमारा सेट हो जाएगा और आउट्पूट हमारा इंट्र्ट प्रश्ट हो जाएगा आप आप देखिए सारी कंडिशन टायप हमने रेट कर लिए इसमें मैं हमारी इन्फुट की इन्फुट के लिए है रगा सारी हमारी इन्फुट के लिए क्या ऊपर बिल्तुन हर्ट के बाद हम इसलक्या बनाना है हमारे Cindy इसके लिए हम कहा जाएंगे इसको हम डायरेट बनाते हैं यहां से डायरेट को उपन कर लेते हैं अब यहां से निव एंट्री पर क्लिक करेंगे अब यहां पहले की क्या है हमारी जैड जी जैड आई सी इसको बनाते हैं जैड आई सी का है इंपूट संट्रल जी स्टी यह हमारी अकांटिंग की हो जाएगी जैड आई सी इंपूट Central GST इसका Text Type क्यों जाएगा हमारा Text Type यहां से हम Select कर लेंगे Input है, Output है तो Input है Input Select करेंगे आपर इसके बाद Not Reactive पर इसको जोड़ देंगे अब पोस्टिंग इंडिकेटर यह है Separate Line Item पर शो करनी है हमें यह देखिए से हम Save कर देंगे इस तरह से हम दूसरी Create करेंगे New अब दूसरी क्या है हमारी Zis, Zii Zis बनाते है Zis Input यहां पर क्या जाएगा? State State GST अब पर वह Input Input आ जाएगा हमारा और यहां क्या जाएगी? Separate Line Item Separate में चाहिए हमें Separate में शो करना है इसको हम सेव कर देंगे देखिए यह भी हो गया Third क्या हमारा Zii Input Inter-Integrated GST तो अब इसको हम तैयर करते है New Entries Zii Input Inter-State GST इसको भी हम सेव रूपे लेंगे और यहां पर क्या लेंगे Separate Line Item और यहां पर टूपे लिए आमर को पिकाऊ हमारा Input है तो इस तरह से हम Sale के लिए बनाएंगे यह सारे Zoc, Zos, Zoy तो आईए इसे भी बनाते है यहां पर हमने Zoc प्रेस किया Output handle GST अब यहां पर क्या select करेंगे हम Output है तो Output select करेंगे और separate line item में शोह करना है Then इसे हम क्या कर देंगे Save इसे हम एक और create करेंगे हम New अब क्या जाएगा हमारा Zos यह क्या हमारा Output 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 और यहां पर क्या है Output Tax और यहां क्या हमारा separate line item का इसे भी हम save कर देंगे और अब लास्ट है हमारा अब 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 यहां पर हम ले लेंगे आउट्पूट इस तरह से हमारे सारे रेडियो वे यहां देख सकते हो ZIC ZI यह इन्पूट के लिए तीन है और यह Accounting की Outputs के लिए है तो यह भी हमारा complete हो गया उसके बाद क्या है हमारा procedure इसके बाद हमें बनाना है Tax procedure Tax procedure बनाने के लिए क्लिक आएंगे हो यहां से जाएंगे SPRO में SAP IMG Financial Accounting New Global Setting Purchase and Sale Basic Transition यहां पर आएंगे Check Calculation Procedure Define Tax Procedure तो हमने Define Tax Procedure यहां पर Define करना है यहां New Entry पर क्लिक करेंगे यहां पर Tax In कर दिया है और यहां पर दे दिया Tax Procedure India यह हो गया इसके बाद इसको Control Data के लिए करेंगे Select करने के बाद यहां से प्रेस करेंगे New Entry अब यहां पर हमें Step ते यहार कर दिया Step में क्या-क्या है पहला है मेरा 10 यह हम Line Item Set कर रहे है 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 इसके According हमारी Calculation होगी पहली है Condition Type Condition Type पहली जो लेंगे वो लेंगे हम Basic Value Basic Value के बाद उसके बाद Second पर आएगा हमारा जो हमने Condition Type क्रेट करेंगे कौन-कौन सी Condition Type क्रेट की थी हमने Input के लिए यहां से हम Select कर लेंगे हमने करेंगे ZGIC देखे Input Central GST इसके बाद करेंगे ZGIS and ZGII देखे आगे अब यह जो है ZCenter यह किस पर Calculate होगी Basic Amount पर यह भी Basic Amount पर इसका बाद यह हुआ इसका बाद यह हुआ Input Central GST की Calculation Basic Amount पर होगी GS की Basic पर होगी इसकी Basic पर होगी इसकी क्या थी Output के लिए क्या बनाई थी हमने कि Output के लिए Condition Type थी ZGOC देखे यह सारी थी Central के लिए थी S & Z G O I यह हमारी Output के लिए होगी यह भी किस पर Calculate होगी 10 पर क्योंकि Basic Amount हमारा 10 नंबर पर है अब हम इसकी According यहां पर इसकी Accounting Key सेट करेंगे तो हमने जो Accounting Key बनाई है Input Central JST के लिए वह कौन से बनाई है क्या बनाई है हमने हमने है हमने आइधी Z I C जो हमने बनाई है Accounting Key Z I C यह देखे Input Central के लिए है Z I S State के लिए है और Z II किस के लिए है हमारी Z I Interstate के लिए अब है Z O C Output के लिए Set करनी है तो यहां जाएगी Z O C यहां जाएगी Z O S and Z O I जो हमारी Set हो गई अब हम इसको क्या करदेंगे Save अब हमारे Text Pro Accounting की लिंक हो गई हमारी सारी अब हम बहार आएँगे अब हमें आएखे अब हम इसा आप हैन करतेंगे अब कंट्री से अब हम बहार आएखे अब हम हम कंट्री से इंडिया के लिए स्क्राइब करें गां आई कि हमने इक न कीछिड Come 세riend हमारा test for sure हमारा set हो गया अब हम बनाहिए च्क्स कोड तो अब है next topic है Labi नो हमें बनाने क्या नाम चाहते हैं तो हम कोड का नाम दे रहे हैं पहला कोड है हमारा एक्स वन जाला अब हम कोड का क्या नाम देना चाहते हैं तो हमारे जो कोड का नाम है सेंट्रल इन्पॉट हम नाम देना चाहते हैं इन्पॉट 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 है इन्कानल एक उन्कानल इन्पॉट है यहां पर इसको के साथ हो गया तो कि एकल मतफ संव के देने चाहते हमार। सेंटल का हो गया 14% हमारा किसका हो गया कि स्टेट का तो देखिए एंटर कर दी हो गया अब से सेव कर देंगे तो कि यह सेव हो रहा है अब हम दूसरा टैक्स कोड बनाते है हमारा एक्स टू इंपूट इंटेगेटर जीस्ट के लिए टाइप लेंगे इंपूट इंटरिस्टेट जीस्ट पूरा टूंटिएट परसंट आजिएगा इंपूट बैसका उसको भी सेव कर देंगे अब हम बनाएगे आउटुट के लिए ऐपूट के लिए इंपूट एंपूट के लिए ढए हम एक्स भान जीज्च टू इंपूट के लिए और आउटitect लेक्स क्रेंप आप є क्या सलस्थ पंडल आप यहां पर चेंज जाएगा टेक्स टाइप हाफाथ करने में आउटपूट एसको कि करेंगे और आउटपूट का क्याया यहां पर on does this and state 14 परसंट इसको सेफ कर दिया अब ऐसी हम बनाएंगे एक्सित ऍर एक एस इस द Cityा में एक्सअ कोड और बनाना है हामिने राउट इंट्रेस्टेट । है इंट्रेस्टेट आपर में टैक्सटाइब भाधा और जाइगा तेक्सटायब उमारा आउट्फॉत यहांद lessons तो आउट्पुट यहां पर है जाएगा उट्पुट इसको सेव कर देंगें अब यह हमारे टेक्स भी डिफाइन हो गए है तो हमारे नेक्स्ट है अब नेक्स्ट हमारे जील जील क्रेशन जील का जो टैंक्शन कोड होता है वह सारे जील हमें बनाने के लिए हम बहां आते हैं अब आएंगे आप पर टैप करेंगे अधर डेकर हमने पहले जील बना रखे हैं आपको पंदर के दिखाता हूं पहला जील है हमारा इंपूट सेंटल जीएस्टी आप देखिए किसके अंडर है इंपूट सेंटल जीएस्टी यह हमारा लाइन आइटम ही हो गया और यह सिंपल सारे बना लिए हमने ऐसी इंपूट सेंट स्टेट का हो गया इंपूट इंटर स्टेट एंड आउट पूट इस तरह से आप सारे बना लोगे इसके बार एक बनाओगे पर्चेस का पर्चेस का पर्चेस पर्चेस अगांड माई गया हमारा और यहां पर जो टेक्स काटेग्री लोगे वह आप यहां चूज करोगे हम आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आल टेक्स टाइप सेलेक्ट करोगे ऐसी सेल में सेलेक्ट करोगे ऐसी सेल का बनाया है सेल में भी स्टैप से होगा तो इस तरह से अब सारे जील हमारे पिरपेर हो गए है अब हम इसको करेंगे अकाउंटिंग के साथ इसकी शोट्ट की ओबी 14 तो आई यह आइए और तो हमने GLSN करना है GLSN करने के लिए हम जाते है SPRO में SPRO IMG and IMG पर आके हम आएंगे financial accounting new global setting and purchase पोस्टिंग यहाँ पर define tax account करेंगे तो हमने जो P बनाई थी वो यहाँ पर है सारी की उसके according जो हमने लेजर दिनके बनाया है वो उनको define दे देंगे हम यहाँ पर है central GST पहला है इसको हम डबल के लिए करेंगे GIS पर company code हम आ रहा है चार्टफ अकाउंट BACS तो इसको हम इसका deal दे देंगे input central tax तो input central tax का है हमारा inputs central GST यहाँ पर पहले हम इनकी पोस्टिंग की define कर देते हैं पोस्टिंग की debit की होती है 40 और paid की होती है हमारी 50 अब अब अकाउंट्स में जाएंगे अकाउंट्स में इसका gl assign कर देंगे input central GST का इसका जो है वो यह वाला है and save इस तरह से सारे glm assign करने पड़ेंगे input central का हो गया इसका जो है वो है gl इसका gl है input इंट्रेस्टेट का है यह वाला इसकी पहले हम पॉर्टिंगे डिफाइन करते हैं 40 रसी सेम 50 अब अकाउंट में जाएंगे और इसका अकाउंट असाइन कर देंगे इंपूट इंट्रेस्टेट इसको सेव कर देंगे और अब हमारा है इस तरह से ही इंट्रेस्टेट इंपूट इसकी पोस्टिंग के हम इससे डिफाइन करते हैं 40 और 50 अकाउंट में जाएंगे इसका हम इसको gl सेट करते हैंगे अब इसका gl जो है वो यह है इसका gl है इनपूर्ट इस्टेट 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 इस तो यह सारी की हमने डिफाइन कर दी है सारे अकाउंट सेट कर दी है इस तरह सी आउट्पूट के करेंगे आउट्पूट इसकी पोस्टिंग की करेंगे 40 & 50 इसका अकाउंट में जाएंगे इसका सेट कर देंगे आउट्पूट इसको हम सेब कर देंगे इस तरह से हम आउट्पूट इस्टेट और आउट्पूट इंट्रेस्टेट हमने सब कुछ कर लिया लाक्स में आते हैं हम entry किसको होगी इसको होता है vendor invoice vendor invoice vendor invoice vendor invoice vendor invoice vendor invoice आगया company code है vendor invoice इसके लिदय vendor ai IPM vendor invoice नदियुकत वियंग सूपोर्ज इसका हिए है हम डाज़े ट्वंटी फोर्थ जुलाइट टू थाउजन थार्टी अगया कंप्पनी का ना माउंट कितने का बिल है हमारा सुपोज वन लाक रुपीस का बिल है पर्षेश कर रहे हुआ हुआ पर पर्षेश्कर जाएगा faculty एक आंज आगया नंट यहां झाल पर हमारा टेक्स कोर्ठ आजाएगा टेक neutrP know हमारा श्का ले Pas पर आउक एक्सत्री लेकं हम अब इसका इससी मुलीट करते हूं कि मुलीट करके देखते आ मैं आपको फिर से एक बार invoice generator के बताता हूं आपको क्या करना है अपर हम vendor select करेंगे अब यहां पर calculate tax कोड आपको क्लिक करना है और particular जो भी आपको टेक्स कोड है वो आपको select कर लेना है और यहां पर आप चेल जो लोगे वो पर्चेस कर रहे हैं तो पर्चेस आएगा तो यहां पर पर्चेस अकाउंट ले लेंगे हम यहां पर हम इस्टार लेके और एक्सवन आूट्मेटिक ले लिया रहे हैं हम सिमोलेट करते हैं इसको तो इनने पर्टिकुलर टैस्ट को डिवाइट कर दिया 14 and 14% सेव करते हैं और मैं आपको एक भी लुख करके दिखाता हूं इस्क्लूशिव के थ्रू एक्स्क्लूशिव कैसे करेंगे हम उसे यह से जाने इस्क्लूशिव के लिए हम करना है ऑप्षिन पर यहाँ पर एडिटी ऑप्षिन में यहाँ पर आएगा एक ऑप्षिन कैल्कुलेट टैक्स और नेट अमाउंट इसको आप सेव कर दोगे और भार आओगे और एक बिल और हम जिन्रेट करते हैं करना पड़ेगा इसके बाद इसके बाद कि आपर टैक्स ले लेंगे सुपोर्ज आपकी बार हम आएज एस्टी कर रहे हैं कि हम सिमुलेट करके देखते हैं अब यहां पर एक लाग 28 है हमको हमको इसको जो हमारा टैक्स निकला है वह आपको डिफाइन करना पड़ेगा फिर यहां सिमुलेट करेंगे यह देखिए लग गया पहले इंटरन लगाया था इंक्लूसिव लगाया था अब एक्स्क्लूसिव लगाया तो इस तरह से में इसको सेफ पर देंगे तो यह पूरा प्रसेस था हमारा जी एश्टी को कैसे आप मेंटेंग करोगे मुझे आश्याप को सुन्ज में आया होगा एंड थैंक यू यहां पढ़ते हैं एक्सर डाइल एनसे पी एपाई सियो में हमारी सेपी फीको की सीरी चल ली है जिसमें हमारी टोटल 18 क्लास हो चुकी है यह हमारी 19 क्लास है इसमें हम पढ़ने वाले हैं अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है और आपने ओडियो नहीं देखिए हैं और आपने और आपने नहीं देखिए देखिए तो नाम से आप प्ले लिश्ट में जाएगी महां जाकर आप चैक कर सकते हों और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल कि मैं इस तरह की इंट्रेस्टिंग एड्यूकेशनल वीडियो इस चैनल पर अप्लोट करता रहा हूं तो आए अब स्टार्ट करते हैं स्टार्ट तो अउस्ट अपाल्स सब्सक्राइब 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 साथ क्या अटकर सबसक्राइब मैंनेद्र इस Magic independently part of तो इसमें हमने सारा प। परचेस से लेटेट वंडर से लेटेट काम सीख sudah सिखेंगे उट इसमें हमारा जो टॉट करें तो हम 10 इओ मैं आता हूँ आता हूँ आता अ अजिए है अ дов सब्सक्राइब तो इसका सॉटकट क्या है ओ बी डी टू अग्डाइट जा सकते हैं यह देखिए और अगर आप मेन्यू पास से आना चाहते हैं तो आपको कहां जाना पड़ेगा कॉस्टमर एकाउं वीड रेटा गेंडिट को फिर्टेन सबसे पहले डिफाइन अकांटिंग पर कि इसक्रीन हो हम यहां पर एक लिए प्रिट करें यहां पर और आउस्टिस्टेजन कस्टमर हो गए तो इस तरह से आप अपनी कंपरी के अपने अकांटिंग गुरूप डिफाइंग कर सकते हूं मैं नॉर्मल एक गुरूप बना रहा हूं भी आर मैं अपने मैंने जो बनाया बी आर सी एस बनाया है ठीक है तो हमने यह डाल दिया इसका क्या है कर्षक्पिमर कर्षक्पिमर को भी आर ठीक है यहां पुछा है जनरल डेटा कंपनी कोड़ डेटा एंड से तो यह आपके फिल्ड इस्टेटास हैं यह वीडियो में पहले आपको बता चेखा हूं फिल्ड इस्टेटस किस काम के लिए आते हैं इसमें अलगल अप्शन होते हैं सब्रेस रिक्वाइड ऑप्शनल और डिस बिल्कुल दिखेगी नहीं घ्रे हो जाएगी ऑप्शनल कर दूंगा तो मैं उसे फिल्ड करूं या ना करूं वह जाएगी डिस्प्ले वानली डिस्प्ले करेगी ठीक है तो यह टॉपिक में आपको पहले पढ़ा चुका हूं इसमें हमें एक उप्शन को जो हमारे लिए जरूरी है वह हमें रिक्वायर करना पड़ेगा वह क्या है यह वाला रिकंसिलेशन एकाउंट तो इसे हमें रिकंसिलेशन एकाउंट का मैं एक प्रिवेस वीडियो वैसे बना चुका हूं वेंडर एकाउंट पेबल में रिकंसिलेशन एकाउंट बेसिकली हमारे वेंडर क अमौंट को capture करने के लिए बना जाता है यह अब customer में जितने भी हम customer क्रेट करेंगे उनका जो भी हम जो entry करेंगे वो customer करेंगे लेकिन जब हम balance sheet बनाएंगे तो सारा अमौंट किस account में आएगा reconciliation account अब हम बनाएंगे तो अब बहर आते हैं वह बस इसे से पर देते हैं हमें यही रिक्वार्मेंट से और इसको एक कस्टमाइजेशन रिक्वेस्ट क्रेट करते हैं अब हमारा बी आर सी एस हमने कस्टमर बना दिया है अब आते हैं हम अब हम पहला हमारा वर्क फिनिश हो गया है अब आते हैं हम अपना दूसरा टॉपिक क्रियेट नंबर रिंज नंबर रिंज एकांट से पढ़ा नंबर रिंज बेसिकली नंबर डिफाइण करेगी जैसे हम पहला बनाया सबस्क्राइब देखें, मैंने इस नीचे याएंगे आप मिल जाएगा, इस पर क्रिक करेंगे तो इसे कलिक कर दिये जाएगे, है आप इलमे से भी चूज़ कर सकते हो अपनी बनानी से प्लस से आप क्रेट कर सकते हो ठीक है मैं देख लेता हूं एक बार अगर पहले से कोई बनी है तो हम उनिका यूज़ कर लेते हैं तो चलिए हम use करते हैं यह वाली number range यूज कर लेते हैं 01 यूज कर रहे हैं ठीक है अगर आपको बनानी है तो आप यहां से बना सकते हो ठीक है तो 01 हम यूज कर रहे हैं उसके बाद हमारा next topic क्या है assign number range to customer account अब हमें इस number range को अपने customer account group से assign करना पड़ेगा, तो उसका T code क्या होता है, O, B, A, R, path यह है, पूरा, तो path पे हम already है, तो create number range से नीचे या assign number range को, assign number range को आएंगे, यहां पर अपनी number range को अपना account group search करेंगे, B, A, R, C, S, T, तो आगया, हमने number range को 0, 1, तो इसे save कर दिया, and save, यह data हमारा save हो गया, तो तो आज की वीडियो में हमने क्या का सिखा, accounting symbol क्या होता है, accounting group बनाना, customer number range, assign number range to customer account, अगर आप वीडिश लेगे हैं तो like करिए, जादे से जादे शेर करिए, and फिर से बोलना हूं, please, please subscribe my channel, thank you, Hello friends, welcome to my YouTube channel, मेरा नाम है मानशोगरवाल, और यहां पढ़ते हैं एक साट है इन SAP FICO module, आज हम SAP पढ़ने वाले हैं, यह SAP की 20th class है, जिसमें हम पढ़ेंगे, जिसमें हमने last class से start क्या था, account receivable part, जिसमें हमने पढ़ा था, customer group कैसे बनाते हैं, number range कैसे create करते हैं customer की, और assign number range कैसे करते हैं customer account की, और इससे पहले, हमारी total 19th class हो चुती है, अगर वो आपने नहीं देखे हैं, तो हमारे channel की playlist में जाकर, आप तुने देख सकते हैं, SAP Figo नाम से आपको playlist मिल जाएगी, वो आप जरूर जैक पर लें, तो यह सारी classes हमारी complete हो चुकी है, तो आज का जो हमारे topic है, वो है, sundry debtor account हम बनाएंगे और customer create करेंगे, तो आईए start करते, तो सबसे पहले हमें sundry debtor account बनाना है, यह reconciliation account, यह हमने accounts stable में ही पड़ा था, अब को धियान हो तो, उसमें sundry credit account बनाया था, because account stable था, इसमें sundry debtor account बनाएंगे, because account is usable है, तो GL बनाने के लिए हमें कहां जाना पड़ता है, क्या होता है हमारा, fs 00, और path मैंने यहां पर दिये, तो हम से SAP में आते हैं, अब मैं direct fs 00, t code के दू जा रहा हूं, तो हम यहां से GL create करेंगे अपना, तो create में आके आप यहां से create कर सकते हो, मैंने पहले बना रखा है, तो हम आपको दिखा लेता हूं, संटी data account, create करेंगे तो वैसे बन जाएगा, otherwise इसको edit कर लेता है, तो किस में बना आया है, balance sheet में आएगा, assets balance sheet में, संटी data account and short text और long text हो गया, फिर control data में आया है, control data में आपको क्या दालना है, यहां पर reconciliation account हमारा, पहले हमने vendor select किया था, अब हम क्या बना रहे हैं, फोर customer के लिए तो, reconciliation account किस के लिए होगा है, customer के लिए ठीक है, उसके बाद short key क्या होगी, line item 001, posting date के guarding, control data में आएगे, और reconciliation account, यह हमारा status group क्या होगा, 0061, बस आपको इतना ही करना है, यह GL बनाने के लिए, और यहां से आपको इसको save करते हैं, यह आपका GL create हो जाए है, ठीक है, GL create करने के बाद, अब हमारा next topic क्या आता है, next topic है हमारा customer creation, कि हम customer कैसे create करेंगे, तो उसके लिए हमारा जो T code है, वो है, FD01 और sap का path है यह, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, financial accounting, accounts receivable में जाना है आपको, then master record, देखें यहां पर FD01 for create के लिए होता है, FD02 for change, FD03 for display, FD05 for block करना है, अगर आपको किसी customer को FD06, अगर आपको किसी को deletion indicator लगाना है, तो हम FD01 से create करते हैं, तो create का है, अब यह पूछेगा कि account group कौन सा है आपका, तो account group आप यहां से इस पर click करके select कर सकते हो, तो कल हमने कौन सा group बनाया था, यह बनाया था और इसको click कर दिया, अब कुछेगा title की company है, company हमारी सुपोर्ट, एक्स वाई, जट, इंडिया, लिमिटेड, ठीक है, search में कहाएगा, एक्स वाई, जट, यह posting address कुछ भी डाल दो, भी मैं ही डाल देता हूं, country कहाँ पर है, इंडिया में है, region क्या है, 30, आपको address, phone number डालना है, तो यहां से डाल सकते हैं, control data में कुछ नहीं डालना है, payment information में आपको यहां से डाल सकते हो, अगर आपको डालना है तो, otherwise अभी हम कुछ नहीं डालना है, उसके बाद आएंगे, company code data में, यहां पर देखिए, reconciliation account को option है, जो अभी हमने reconciliation account बनाया है, उसे हमें अपने customer से link करना पड़ेगा, क्यों करते हैं, कि जब भी हम, entry जब हम करेंगे, तो entry हम क्या post करेंगे, entry हम post करेंगे like, sale जो भी हम करेंगे particular, sale हमारी customer account debit हो जाएगा, sale क्या हो जाए, create हो जाएगी, तो हम vendor के नाम से entry करेंगे, जब हम अपनी report चेक करेंगे, कि हमारे total data कितने के हैं, तो यह क्या करेंगा, जितना भी इस customer में balance होगा, वो हमारे इस particular reconciliation account में transfer हो जाएगा, तो हम reconciliation account के through हम total balance चेक कर सकते हैं, और individually vendor wise तो vendor के थूर चेक करेंगे, तो हम reconciliation account के क्लिक करेंगे, यहां से sunday debt account क्लिक करेंगे, यह हो गया, इसके बाद बस कुछ नहीं करना, आपको इसे save करेंगे, save करते ही देखें, नमर आया, customer 207 has been created for company code BR, then finish, ठीक है, बाहर आ जाएंगे हो, ठीक है, तो यह हमारा finish हो गया है, तो account receible में हमारे इतने topics यह सारे cover हो चुके हैं, अब next video में जो मैं पढ़ा हूँ आपको पढ़ेंगे हम customer invoice कैसे SAP में post करते हैं और incoming payment किस तरह से हम customer से receive करते हैं, वो हम सीखेंगे अपनी next video में, तो मुझे आशा आपको वीडियो अच्छी लगे होगे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे है तो जादो से जादो लाइक करिए, share करिए, प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल, थैंक यू, हलो फ्रेंट्स, वेल्कम टू माइ यूट्यूब चैनल, मेरा नाम है माश्योगरवाल और यहां हम पढ़ते हैं, आज हमारी SAP की 21 क्लास है, 21 वी क्लास है, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं, Customer Invoice Posting and Customer Incoming Payment, तो इससे पहले हमारी टोटल 20 क्लास हो चुकी है, अगर आपने वो मेरी वीडियो सीरी नहीं देखी है, तो आप हमारे चैनल पर जाके, प्लेइलिस्ट में जाके, आपको मेरी SAP को नाम से एक प्लेइलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें सारी वीडियो वीडियो आविलेबल है, तो आपको सीरीज, अगर आप पूरा सीखना चाहते हैं, तो मेरी पूरी सीरीज को फॉलो करिए, ठीक है, तो आज हम सीख रहे हैं, कश्टमा इंवाइस पोस्टिंग के लिए हमें क्या करना पड़ता है, अब हमें कश्टमा इंवाइस पोस्टिंग करने हैं, तो उसके लिए हमने संड़ी डाटर अकाउंट और वेंटर क्रियेशन तो हमने लाक्ष वीडियो में सीखी लिया है, तो हमें एक लीजर बनाना पड़े का शेल्स का है के होगा हमारा करें घ्री वियुका रहागा सेल्स एकाउंट यहां सेल्स ठीक है लाकि यह चीज तो आपको नॉर्मल सा पता ही है मैं स्टार्टिंग से बना रहा हूं कर देंगे और हमारा बन चुका है अब हम एंट्री करने के लिए कहां जाएंगे सेपी मेन्यू एकाउंटिंग एकाउंटिंग एकाउंट रिसीवेबल डॉकुमेंट एंट्री एंड इन्वाइस पॉस्टिंग तो इसकी शॉट्कट की इसका टी कोड क्यों होता है अगर आप एपी सेवंटी प्रेस करेंगे तो डाइट ही ओपन हो जाएगा ठीक है तो यह पूछ रहा है सबसे पहले कंपनी कोड़ चेंज कर लेते हैं कंपनी कोड़ हमारा भी या कि कंपनी कोड़ चेंज हो गया और यहां करेंगे हमारा कॉस्टमर कौन सा था अगर देखे बीर पीयल और यहां से हम अपना यहां से हम अपना कस्टमर सेलेक्ट कर लेंगे यहां ABC और XYZ दो कस्टमर है तो मैं ABC से पोस्ट करता हूँ अब यहां पूछ रहा है इन्वाइस डेट तो इन्वाइस डेट सुपोज हम ने डाल दी अब पूछ रहा है अब कितने कि हम ने डेट डाल दिया यहां पर इमाउंट ढालते हैं अमौंट हमने लाइक हमने पचाज़र गें री पोस्ट करनी है यहां पर हम टालेंगे हमने टाल दिया सोट भूश तो एबीसी अब यहां डालेंगे अब यहां से हमने रख आप करेंगे और ऑम स्टार्ट कर लेते हैं और स्टार्ट कर लेंगे यहां पूछ रहा है अब क्या करना है हमें सिम्लेट करके आप चेक कर सकते हो देखें एबीसी इंडिया लिमिटेड डैबिट है और सेल हमारी क्रेट हो ठीक है सब कुछ होने के बाद इसको कर देंगे सेव अब एंट्री हमारी सेव हो चुग है देखें डॉक्मेंट नमबर आ गया हमारा सेव हो है हम वह हम हमदाद करें डिस्प्ले करते हैं तो हम रिपोर्ट करते हैं छर कि दिस्प्लेट लाइन इटम वाइस तो मारा कूर्ण का नंबर क्या था 206 ठीक है ओपन आइटम हम चेक कर रहे हैं से हम क्लिक करेंगे लिए अगया DR इंकमिंग पेमेंट करते हैं पेमेंट हमें मिल लिए सब्सक्राइब करेंगे तो एंट्री का होगी कैश्या पैंक डेबिट होगा और कस्टमर हमारा क्रेट हो जाएगा यहीं होगी तो कैश्या हम डेबिट कर लेते हैं इसको कि इस कितने रुपए दे रहा है या वह आपके उपर करता है पार्शल में है वह मैं आपको पहले पढ़ा रखा है तक है पचाजार रुपर का बिल था पचाजार रुपर पूरे ले रहे हैं ठीक है रिषीब कैश किस वेंडर से वह किस कस्टमर से सब्सक्री कस्टम कि आगे इसको एंटर कर देंगे एंटर करते हैं देखिए आ जाएगा यह डॉकुमेंट हमारा है देखिए अमोंट एंडर पचाई जार रुपए एक बिल है पूरा का पूरा जीरो हो गया ठीक है अब इमें इसे क्या करतेंगे अगर यह हमें कम देता पेमेंट तो हम सेव करते ही डॉकुमेंट पोस्ट हो गया अब भार आते हैं तो अब एकाउंट में जाके कस्टमर लाइन इटम चेक करेंगा एब बील फाइव एंस से ठीक है ओपन की जगह हम यहां पर आल आइटम स्लेट करके यह देखिए होगई पेमेंट जीरो होगई वह सारी सोरी होगर का अमांट कस्टमर से बैलेंस जीरो हो गया तो इस तरह से हम डॉकमेंट स Bref करते हैं कर्फ़ेघर और общем loving कि से तो मुझे मुझे आज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगिया तो लाइक करिए एंड प्ली सब्काइब में चैनल थेंक यू मेरा नाम में मांशोगरवाल और यहां पढ़ते हैं एक सब्सक्राइब अगर आपने वह वीडियो नहीं देखिए तो हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में आप पर आपको सब्सक्राइब को नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी देखे करसर को आप यहां जाकर सारी वीडियो चेक कर सकते हैं और स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीस्ट सब्सक्राइब में चैनल इस तरह की अपने चैनल पर अप्लोड करता रहता हूं तो आई अब स्टार्ट करने के लिए अब आते हैं हमारा कि तरह होती हमारी कश्टमर डाउन तो उसके लिए हम सबसे पहले अगर आप किसी से कश्टमर से एडवांस में ले रहे हो तो एंट्री क्या होगी आपकी कैश्यर बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा जिसके तुरूब या रहा आपके पास ता ऐसा एंड एडवांस फ् कश्टमर क्या होगी हमारे लिए लाइबिल्टी हो जाएगी तो सबसे पहले हमें एक जीयल करेंगे करेंगे डवल जिरो में ठीक है लाइबिल्टी में एडवांस प्रॉम कश्टमर एकाउंट ठीक है कि अब बना रिटाओं में लाइबिल्टी हमारे लिए लाइबिल्टी में कि आएगा एडवांस प्रॉम्टर आया था आपकर आजाएगा एडवांस क्रॉम्ट कर्श्ट क्रॉम्ट कर्श्टमर ठीक है तो यह हमारा जील बनेगा उसके बाद हैंगे कंट्रोल डेटा में में यहां पर इंसलेशन एकाउंट क्या जाएगा हमारा कर्श्टमर ठीक है तो इतना करने के बाद बस ही से हम क्या करेंगे सेव्ट हमारा जील क्रेट हो गया अब हम आते हैं बैक जील क्रेट होने के बाद हमें आयमजी में कुछ सैटिंग करनी पड़ेगी अपने जो रिकंसिलेशन अकाउंट को उप है उसको एडवांस डाउन पीएमेंट वर टश्मर से लिंक करना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करते हैं सबसे पहले हमें अपने जो हमने रेकंसिलेशन जो हमने अवहार डिंट करेड के राय है उसको अपने डाउन पर में वरह से अम घ् pesticņड करना, उसके लिए हम का यहां पर आपको multiple दिख जाएंगे, वो customer के लिए आता है, तो यहां पर हमें जो use करना है, वो करना है, दाउन पयमेंट एक, आप अपना भी create कर सकते हो, यह predefined है, हम predefined use करते है, company को चार्ट अपको अमारा PRPS है, तो यहां जाएगा, और इस पेसल जो अभी हमने बनाया है, वो हमें यहां से लेना है, advance PRPS, ठीक है, हो गया, अग्सका अगार देंगा, save, ठीक है, इसे save होने के बार back आजे, ठीक है, back आने के बार, अब हमें down payment देनी है, तो down payment देने के लिए, advance 29, तो हम down payment देते हैं, तो इसका path के तुम जा रहा हूं है, accounting, financial accounting, account receivable, and down payment, down payment, advance 29, ठीक है, यहां पर आजेंगे, down payment मैं 21st of April को दे रहा हूं, ठीक है, customer को किस customer को दे रहा हूं, वो customer हमें here select करना है पड़ेगा, ABC को, ठीक है, ABC को दे रहा हूं, अब यहां चीज़ देखो, special real indicator, जो अभी मैं set करके आए हूं, क्या था, A था, A, यह A हां पर देंगे है, ठीक है, उसके बाद bank account, जो down payment हम receive कर करेंगे, so suppose हमने cash में ले लिए, ठीक है, as receive advance, ठीक है, okay, amount अलना पडेगा, amount हमने, I suppose, 25,000 advance में ले लिए, ठीक है, क्या हूं, क्या हूं हमारा cash account हमारा debit हो गया, पच्छे से, ABC Limited, से क्या हूं हमने, advance में, पैसा ले लिया, ठीक है, customer से हमने advance में पैसा receive कल दिया, ठीक है, अब हम अपनी report check करते है, report check करने के लिए ठाएंगे हम, यहापर जाएंगे हम account में, अब आप नीचे आएंगे, तो आपको एक option मिलेगा, special GL transition, जो मैंने special GL, A, जो है, वो special GL है ठीक है, तो यहाँ पर हमें इसको run किया, run करते ही देखे, show हो गई, यह हमारा document number आगया, ठीक है, यहाँ से आप, तो आप जैसे इसको open करेंगे, आपको यहाँ पर एक option मिलेगा, special GL indicator, ठीक है, पर आप करेंगे, यहाँ पर आएगा, special GL indicator, इसको आप add कर लेगे, ठीक है, add करने के बाद, तो copy, देखे, special GL indicator, आगया, इसका मिला, A, यह हमारा advance payment, advance receiver, ठीक है, कर्समर से, और यह हमारा, क्या ह है, document, अब हमें क्या करना है, अब हमें actual invoice post करना है, advance हमने ले लिया था, suppose 50,000 रुपे का हमने, माल देना है, customer को, ठीक है, हमने माल बेचा, अब उससे हमने 25,000 रुपे advance ले लिए, अब हमने invoice paste करना है, अब हमने माल बेच दिया उसको, अब हमने invoice post करना है, invoice post मैंने बताया था, अब भी 70 को करते हैं, customer invoice post, ठीक है, invoice invoice date, यही डाल देता है, amount 50,000 का, ठीक है, source to ABC, अब GL, GL के आएगा, sale, sale करें, ठीक है, अब देखिए, एक window open होगी, अब एक आपको just information देगा, 25 रुपे down payment exist है इसकी, ठीक है ना, तो हम इसको बस ignore कर देते हैं, ठीक है, text कर देते हैं, और जैसे save करते हैं, ठीक है, save करने के बाद, अब हम दुबारा से line item में आते हैं, और यहां से इसको ब्या करते हैं, refresh, refresh, refresh करते ही देखे क्या हुआ, एक document जो हमने invoice, जो हमने customer से advance लिया था, और एक DR हमने invoice post किया है, ठीक है, अब यह क्या बता रहा है, कि हमें 25,000 रुपे, अब इसको इसको और लेने हैं, ठीक है ना, 25 हम पहले ले चुके हैं, और आप 25,000 और लेने, तो बट यह जो है, यह advance ह है हमारा, यह मैं आपको advance indicator दिखा चुका हूँ, special indicator, यह यह देखिए, यह हमारा क्या है, advance है, तो हमें इस advance को पहले, normal में लाना पड़ेगा, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, back जाएंगे, ठीक है, accounting, financial accounting, account receivable, document entry, and down payment, down payment में हमें यहाँ पर एक option दिखा है, F-39 for clearing, ठीक है, तो हमने, आज के दिन हम clear कर रहे हैं इसकी, ठीक है, अब पूछ रहा, account customer कौन सा था, हम यहां से दाल देखें, A-B-C, ठीक है, अब देखें, invoice reference ने automatic ले लिया, अगर नहीं लेता है, तो यहां से आप इसा copy करके डाल सकते हैं, ठीक है, अब यहां पर text है जाएगा, advance converted to normal, ठीक है, अब यहां पर down पर जैसे हम press करेंगे हमारे पास जो इसकी advance है वो display हो जाएगी, ठीक है, अब बस आपको कुछ नहीं करना है, इस पर click करना है, और यहां पर document जाएगा कर देना है, simulate करते ही देखिए, यह amount advance से निकल के कहाँ चला गया, normal उसमें, ठीक है, बसे save कर देना है, save करते हैं, अब हम अपना report चेक करते हैं, display में, refresh, यह देखिए, special हट गया, अब हमें normal 25,000 रुपीस से इसके receive करने है, तो receive करने के लिए मैं आपको, receive करने के लिए कहाँ आते हैं, f-28 पे, यहाँ पर आएंगे, ठीक है, amount कितना, 25,000 रुपीस से 2,000 रुपीस से, ठीक है, process open item कर रहेंगे, चेक है, process open item, अब यहां देखिए, हो गया, automatic लगिए, इसे क्या करते हैं, save, अब हम report चेक करते हैं, अब देखिए, अगर मैं refresh करूँगा, तो हमें कुछ भी शो नहीं होगा, अब हम भार जाएंगे आप यहाँ पर all item पर click करेंगे आप इसे रण करेंगे तो इस तरह से हम down payment process customer का करते हैं मुझे आशा आपको सुनना है होगा अगर आपको अच्छा लगया है तो like पर दिए शेल करें and please subscribe my channel thank you